हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टो माई चैनल, मैं हूँ आपकी फ्रेंड वर्षा, फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम भी एट इंटेंस एक्जाम के हिंदी के प्रिविएस पेपर के बारे में बात करेंगे, तो चले फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इस्थाई भाव है, आप्शन है, रोदररस, अद्बुदरस, वीररस या फिर विवत्सरस, तो फ्रेंड्स उट्सा रस इस्थाई भाव होता है, वीररस का, तो आप्शन सी यहां पे हमारा राइट आंसर है, नेक्स्ट है, का का उचारण इस्थान क्या है, तालू, कंट, तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें, का के उचारण इस्थान की तो फ्रेंड्स का बोला जाता है, कंट से तो आप्शन भी, यहां पे हमारा राइट आंसर है, नेक्स्ट है, मीठा का ब्लोम क्या होगा, फीका, कडवा, तीखा या फिर नमकीन, तो फ्रेंड्स मीठा का ब्लो उसने कहा था के लेखक हैं धुमिल, प्रेमचन, नागारजोन या फिर चंदरधर शर्मा, तो फ्रेंड्स उसने कहा था के लेखक हैं चंदरधर शर्मा गुलेरी, तो आप्शन टी यहां पे हमारा रायच आंसर है, नेक्स्ट कॉर्शन है, आकाश पाताल एक कर देना का क्य आड़त होता है, जूट बोलना, धोका देना, बड़ी-बड़ी बाते करने, या फिर कथिन परिश्रम करना, तो friends आकश पातल की बात करें तो तव यूज किया जाता है, जब कोई परिशन बहुत महनत करे, हम बोले, कि उसने तो आकश पातल एक कर दिये, इतनी महनत करे थी, तो यहाँ पर option D हमारा right answer होगा, कठिन परिश्रम करना. Next है, शुभा गमन में संधी है, यर्ण, गुण, अयादी, हमारा जो fourth option है, वो है दीर. तो हमें बताना है, शुभा गमन में जो संधी है, वो कौन सी है, तो friends, सुभा गमन में जो यहाँ पर संधी यूज की गई है, वो है दीर संधी, तो option D है, यहाँ पर हमारा right answer है. Next है, शुभा गमन में किस भाशा का शब्द है, अंग्रेजी, जापानी, रूसी या फिर तुर्की. तो friends, पूतनी जो हमारा शब्द है, यह हमारा रूसी भासा से लिया हुआ है, तो यह रूसी शब्द है, टॉप्शन सी, यहाँ पर हमारा right answer है. Next हम बात करते हैं, भहुबरी समास की, कि भहुबरी समास क्या है? तरबुच है, राजपूत है, प्रतिदिना या खर चक्रपाणी है, तो friends, भहुबरी समास होता है हमारा चक्रपाणी. Next है, सायुक्त वेंजन है, ए, शा, ग्या या फिर रुडा, तो friends, सायुक्त वेंजन शब्द होते हैं हमारा option C, यह सायुक्त वेंजन सब्द है. यह हमारा बना है या ग्या, जो हमारा बना है जा और या से, तो इसलिए यहाँ पर हमारा option C, राइट है. Next है, जो किसी नियम का पालन ना करें कहलाता है, अब्रद, उच्रखल, अनुशाशनहीन या फिर दोस्ट, तो friends, जो किसी नियम का पालन ना करें वेंजन शब्द कहलाता है, उच्रखल, तो option B, यहाँ पर हमारा राइट आंसर है. Friends, अगर कोई भी, यहाँ पर वर्ड बोलने में थोड़ी, अगर गलती हो रही हो, तो I'm really sorry, क्योंकि हिंदी मेरा main subject नहीं है, तो अगर मेरे पास request आ रही थे, कि मैं हिंदी में वी video upload करूँ, कि वीडियो, previous paper में हिंदी से किस तरह से questions पूछे गए थे, इसलिए मैं इस word में लगता है कि मैं उसको ठीक से pronounce नहीं कर पा रही हैं, तो I'm really sorry, next है, उच्चे द्विकल चुनकर रिक्तिस्थान की पूर्ति करें, उथ्थान के लिए श्रम करना पड़ता है, डैश अपने आप हो जाता है, तो हमें यहाँ पर वर्ड फिल करना है, उथ्थान के लिए तो हमें श्रम करना पड़ता है, डैश अपने आप हो जाता है, तो वो क्या है, रास, द्वन, स्विनाश या फिर पतन, तो friends, आप इससे भी अंदाज लगा सकते हैं, उथ्थान का opposite ले लिजिए, तो वो यहाँ पर होगा, तो उथ्थान के लिए तो क्या करना पड़ता है हमें महनत करनी पड़ती है, श्रम करना पड़ता है, और क्या अपने आप हो जाता है, तो उथ्थान का होता है, पतन, opposite, तो यहाँ पर option D हमारा right answer होगा, पतन, next है, कौन सा एक शब्द श्रंख्ला में नहीं है, option से हमारे तड़ित, या मिनी, चपला या चंचला, तो यहाँ पर मैच नहीं होता है, तो friends, यह हमारा तड़ित, या मिनी, चपला, चंचला, यह हमारे बिजली के दे रखे हैं, परियावाची शब्द, जिसमें की या मिनी हमारा नहीं है, जबकि तड़ित, चपला और चंचला हमारे बिजली के परियावाची शब्द है, तो option B यहाँ पे हमारा right answer है next है हिंदी वाक्य में पद्ग्रम किस प्रकार होता है करता कर्म क्रिया करता क्रिया कर्म कर्म करता क्रिया या फिर क्रिया करता कर्म तो friends हिंदी की वाक्य के अनुसाब पद्ग्रम बताएं तो यह होता है हमारा करता कर्म करिया तो option A यहां पर हमारा राइट आंसर है नेक्स्ट है मोहन अपने कारे में दक्ष है मैं रेखांकिन चपका सही हमें विकल्ब चुनना है चतुर है चालाख है प्रवीन है या फिर पून है तो फ्रेंट बताना है दक्ष का यहां पर क्या मतलब है मोहन यहां पर अगर हम नेक्स्ट है जिस क्रिया का फल कर्म पर पढ़ता है उसे कहते हैं कर्मक सकर्मक द्विकर्मक या फिर पून काले तो फ्रेंट जिस क्रिया पर फल कर्म पर पढ़ता है उसे हम क्या कहते हैं यह हम यहां पर पता लगाएं तो फ्रेंट जिस क्रिया का फल कर्म पर पढ़ता है उसे हम सकर्मक्रिया कहते हैं तो options भी यहांपे हमारा right answer है next है सहियोग जी का में प्रियोग तो प्रत्य है का, आ, अकहा, इकहा तो friends सहियोग जी का में जो प्रियोग तो प्रत्य होता है वो है आ और मूल शब्द सहियोजक है तो friends option यहांपे B हमारा right answer है A next question पे आते हैं कि सब्द में उपसर का प्रियोग नहीं किया गया है अनार, अपार, अकाल या पिर अखाद तो friends यहाँ पर अगर हम बात करें उपसर की तो अनार शब्द में उपसर का प्रियोग नहीं किया गया कि यहाँ पर आप उस वर्ड को जब तोड़ेंगे तो उनका अलग-लग मीनिंग होना चाहिए जैसे कि A plus PAR अलग-लग मीनिंग है A plus काल, A plus खाद जबकि A plus नार का कोई मीनिंग नहीं होता जबकि PAR, काल, खाद का मीनिंग होता है नेक्स्ट है कालंदी कूल कदम की डारन में अलंकार है शलेश, उपुमा, अनुपरास या रूपक तो फ्रेंट कालंदी कूल कदम की डारन में कावर्ण की आवरती बारवार हुई है इसलिए यहाँ पर अनुपरास अलंकार है तो option C यहाँ पर हमारा right answer है नेक्स्ट है देवनागरी लिपी में कितने वर्ग है चार, साथ, पांच या फिर नौ तो फ्रेंट्स अगर देवनागरी लिपी में बात करें तो पांच वर्ग है यह पांच वर्ग होते हैं कावर्ग, चावर्ग, रावर्ग, तावर्ग and पावर्ग तो friends, यहाँ पर हमारा जो right है, sorry, कावर्ग, चावर्ग, टावर्ग, तावर्ग and पावर्ग तो यहाँ पर हमारा जो right answer है, वो है option C, 5 Next है, निमलेखित में से कौन सी बोलने की योगिता है? शुद्वर्तनी, सुलेग, रुतुलेग या फिर आशुलेग तो friends, अगर हम यहाँ बात करें, शुद्वर्तनी बोलने की योगिता की, तो शुलेग, रुतलेग और आशुलेग ये सभी सम्मंदी योगिता हैं, जिबकि बोलने की योगिता होती है, शुद्वर्तनी, तो option A, यहाँ पर हमारा राईचा answer है नेक्स्ट है, मुँ में राम बगल में चुरी लोकुत्ती का क्या अर्थ है, उपरी मित्रता, मन में शत्तुरता, इशुर के नाम पर चलना, चलाकी करना यह पर राम का नाम पापी भी ले सकता है तो friends, अगर हम बात करें, मुँ पर राम बगल में चुरी लोकुत्ती का अर्थ, उन लोगों पर चरितार्थ होता है, जो उपरी भाव से तो मित्रता प्रदर्शित करते हैं, लेकिन उनके अंदर सत्तुर का भाव होता है तो friends, यहाँ पर अगर हम बात करें, तो option A हमारा right answer है, उपरी मित्रता, मन में शत्रता नेक्स्ट है, निमनिकित मैंसे कौन सा मात्रिक चंद है, दोहा, चौपाई, रोला या फिर ये सब ही तो friends, दोहा, चौपाई और रोला तीनों ही मात्रिक चंद के उधारण हैं, जिन चंदों में मात्रों की गर्णा की जाते हैं, वे मात्रिक चंद कहलाते हैं जैसे दोहा में बिशम चरणों में 13-13 मात्रा हैं तथा सम चरणों में 11-11 मात्रा होती हैं जबकि चौपाई के प्रतिक चरण में 16-16 मात्रा होती हैं और रोला में कुल 24 मात्रा होती हैं इसलिए यहाँ पर option D हमारा right answer है ये सब ही नेक्स है ग्रामीर शब्द में किस प्रत्य का प्रियोग हुआ है उल इल इन या फिर इम तो फ्रेंड्स ग्रामीर शब्द में प्रत्य की बात करें किसका हुआ है तो ग्रामीर में हुआ है ग्राम प्लस इन तो यहाँ हमारा इन वर्ल्ड करेक्ट होगा तो option C यहाँ पर हमार इसरा अनकार्शक कीलियों साइब है नेक्स्ट है जिसकी चिंता नरेống चैतनwyn चैना चिंहां ऑफ होसा फ्रेंट नेक्सेट नकी ज़कार Anna करें है आकर्शन की अथार्ट खिचाओ का विपरितार थक विकर्शक अथार्ट अलगा होगा तो फ्रेंड्स यहाँ पर यह हमारा राइट आप्शन है अगर हम बात करें आकर्शन का विपरितार थक की तो फ्रेंड्स राइट आंसर है हमारा विकर्शन तो option B यहाँ पे हमारा right answer है निमलिकित मैंसे कौन सा सिंग का पर्यावाची नहीं है शारदूल, म्रगेंद्र, केशी या फिर तड़ित तो friends बताना है इसमें हमें सिंग का पर्यावाची इसमें से कौन सा नहीं है तो friends अगर सिंग के पर्यावाची की बात करें तो सिंग के पर्यावाची होते हैं केशरी, म्रगराच, म्रगेंद, केहरी, व्याग, आदी इसके साथ ही केशरी, शारदूलो, वनराज भी शिंग के पर्यावाची होते हैं लेकिन यहाँ पे friends तड़ित जो है ये वो है हमारा बिजली का पर्यावाची तो option D यहाँ पे हमारा right answer है नेक्स्ट है निलामबर किस समास का उधारण है ततपुरस, दिगू, धुंदू यहाँ भहूबरी तो friends यह हमें बताना है निलामबर किस समास का उधारण है तो friends निलामबर जिसका आर्थ होता है निला है अंबर जिसका यानि कि अधार्थ क्रेश्न यहाँ पर श्री क्रेश्न एक अन्य अर्थ की प्रधानता का बोध हो रहा है अधार निलामबर भहूबरी समास है इसमें निला और अंबर दोनों मैंसे कोई भी प्रधान नहीं है बलकि पूरा ही पद, किसी अन्य पद स्री कृष्ण का विशेशन है, तो यहाँ पर option D, यहाँ पर हमारा right answer है Friends, किसी भी world को यहाँ पर pronounce करने में कोई mistake हो रही है, तो I am really sorry Next है, यह किताब रमेश को दे दो, इस वाक्य में प्रियुक्त कारक भिवक्ती है संपरदान, अधिकरण, करण या फिर कर्म, तो Friends, बताना है, यह किताब रमेश को दे दो, शब्द में प्रुक्त कारक भिवक्ती कौन सी है तो Friends, यह किताब रमेश को दे दो में इस वाक्य में आया पड़सर्प को कर्म कारक भिवक्ती का चिन है अता है यहाँ पर कर्म कारक भिववक्ति है तो friends, option D यहाँ पर हमारा right answer है next question है निम्न मैसे किस सब्द में आयादी संदी है यद्यपी, अन्वेशन, नायक या फिस सदेव तो friends, पताएं इहाँ पर अगर हम आयादी संदी के बारे में तो friends, आयादी संदी में आता है AI O, AO के बाद कोई भिणसवर आता है तो वो हैं आयादी संदी कहलाता है जैसे की AI का I, O का AW और AO का AW हो जाता है इसलिए friends, यद्यपी संदी में हम बात करें यद पी यदी प्लस एपी ई प्लस आ यानि कि यण संदी का उधारण है अन्वेशन अनू प्लस एशन यानि कि उ प्लस ए ये भी यण संदी का उधारण है नायक ने प्लस अ कहा ए के बाद स्वर आ आ रहा है इसलिए फ्रेंट्स ये अयादी संदी है और अगर फोर्थ आप् उठकर बाहर जौ फूल ले आओ ? इस वाक्टे में बाहर किस प्रकार क 27 शॉक्त है ? संग्या, वि हो मोहण, वी श्यशन , अवय ? क्रिया विशिशंड मोहन उठकर बाहर्व फूल ले आओ ईस वाक्टे में बाहर एक अभीकार शॉक्द है अविकारी शब्दों को अव्यब भी कहते हैं अव्यब शब्दों के अन्य धारण हो सकते हैं जैसे कि भीतर, आगे, पीछे, धीरे-धीरे, तीवर, इद्यादी तो friends यहाँ पर अगर हम बात करें इसके right answer की तो इसका जो right answer है वो है option C, अव्य Next question पर आते हैं यहाँ मीठा है, यहाँ मीठा एक विधे विशेशन है तो friends यहाँ पर हमारा जो right answer है वो है option C, विधे विशेशन Next है सरल विशेशन से भाववाचक संग्या निर्मित शब्द है सरला, सरलता, सरलिये या फिर सरलाभ तो friends यहाँ पर हम बात करें सरल सब्द में ता प्रत्य जोड़कर सरलता एक भाववाचक संग्या बनाई जा सकती है तो friends यहाँ पर जो हमारा right answer है वो है option B, सरलता Next है निमलिकित सब्जम में से कौन सा एक पुर्टगाली भाशा का शब्द है options है हमारे पिस्तौल, रेल, चेहरा, आदमी तो friends पिस्तौल, विदेशी शब्द, अधार्थ, पुर्टगाली शब्द है तो option A यहाँ पर हमारा right answer है Next question पर आते हैं हम बिहारी हिंदी के अंतरगत कौन सी बोली नहीं आती Mathly, Maghi, बोचपुरी, अबधी तो friends, Mathly, Maghi, बोचपुरी सबी बिहारी हिंदी के अंतरगत आती हैं ठीक है, तो friends क्या हो गया? Mathly हो गया, Maghi हो गया और हो गया हमारा बोचपुरी तो यहाँ पर जो नहीं आता है यह पूछा गया है तो वो है option D, अबधी, बिहारी हिंदी के अंतरगत नहीं बोली जाती मुठी गर्म करना मुहावरे का अर्थ है आक तापना, घूस देना, मुक्कामा लगाना या फिर धाक जमाना तो friends मुठी गर्म करने का अर्थ है घूस या किसी को रिस्वत देना तो friends option B हमारे यहां पर राइटान next question है तुम आज जाते एक बार कितनी करोणा, कितने संदेश, पत्में बिच जाते बन पराग इस पंक्तियों में कौन सा रस श्रजित होता है श्रिंगार रस, वीर रस, अदबुद रस या फिर बिवत सरक्स तो friends अगर हम बात करें इन पंक्तियों की तो इन पंक्तियों में उत्पन भागों को ये दर्शार है कि इसमें एक व्यक्ति के किसी प्रिय व्यक्ति के विड़ह में ये पंक्तियां कहीं गई है तो इसके अंदर व्योग रस आ रहा है तो friends यहाँ पर अगर हम इनके right answer की बात करें कि इसका जो right answer है वो क्या होगा तो इसका जो right answer है वो है option A श्रिंगार रस Next question है उच्च तम में किस प्रत्य का प्रयोग हुआ है तर, तम, दार या फिर या तो friends बात करें उच्च तम में यह एक शब्द क्या होगा मुमूर्शा, बुबुच्छा, जिग्गीशा या फिर चिकीडशा तो friends अगर हम बात करें यहाँ पर करने की इच्चा के लिए एक शब्द तो वो है हमारा चिकीडशा तो friends option D यहाँ पर हमारा right answer है Next question पर move करते हैं यहाँ पर हमें विप्रितार्थक शब्दों को बताना है की इसमें से विप्रितार्थक शब्द कौन कौन से है तो option है हमारा अवनी option से अंबर, तारे, समुंद्र, परवद तो friends अगर हम बात करें अवनी के विप्रितार्थक शब्द की तो वो है हमारा अंबर तो option A right answer है next है अंतद्वन्दू तो इसका options है वहिद्वन्दू, दुद्ध हिंदा, अद्वर्द या द्विन्द तो friends बात करें यहाँ पर अंतद्वर्द की तो यहाँ पर जो हमारा right answer है वह है वहिद्वर्द तो option A यहाँ पर right answer है I am really sorry friends अगर यहाँ पर pronounce करने में में को गलती हो रही है तो क्योंकि हिंदी मेरा main subject नहीं है मैं commerce student हूँ लेकिन आप लोगों की request थी कि मैं हिंदी के भी paper को यहाँ बताऊं तो मैं इसलिए यहाँ पर आपको यह discuss कर रही हूँ यह 2015 का previous paper है next है निमलेकित मैं से कौन सा चंद्रमा का परयावाची शब्द नहीं है कलाधर, रजनीश, मयंक या फिर बिहग तो friends यहाँ पर अगर हम चंद्रमा के परयावाची शब्द की बात करें तो चंद्रमा के different परयावाची शब्द हैं अगर हम बात करें चंद्रमा की लेकिन अगर हम इन options के according बात करें कि इसका परयावाची शब्द नहीं है तो वो है option D, विहग विहग इसका परयावाची शब्द नहीं है next question पर आते है लोकनायक में कौन सा समास है ततपुरुष, द्विंग, द्विंद या अव्याई भाव तो फ्रेंड्स बात करें लोकनायक में तो इसका अर्थ है लोक के नायक संबन ततपुरुष, समास संबन ततपुरुष, समास में दो पत के मद्धे का की के का समद बताया जाता है इसलिए यहाँ पर हमारा जो अगर हम बात करें इसमें कौन सा समास है तो वो है यहाँ पर ततपुरुष, समास तो उप्शन यहाँ पर हमारा राइट आंसर है नेक्स क्वेशन है निमलिकित मैंसे कौन सी संदी है विसर्ग संदी, व्येंजन संदी, यनस्वर संदी या फिर दीर्ग संदी तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो राइट आंसर है नमस्कार में नमाहा प्लस का रहा तो यहाँ पर विसर्ग संदी है तो option A यहाँ पर हमारा right answer है विसर्ग संधी नेक्स question है तुम अपना हिसाब थोड़ा थोड़ा कर चुकता कर लो इस वाक्य में कौन सा क्रिया विशेशन है तो friends अगर यहाँ पर बात करें थोड़ा थोड़ा में कौन सा विशेशन है यहाँ पर जो में वर्ड है वो है थोड़ा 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 तो इस वाक्य में अगर हम बात करें विशेशन की friends, तो यहाँ पर जो विशेशन है वो है परिमान वाचक करिया विशेशन, तो friends option C यहाँ पर हमारा right answer है, next है आप आजकल कहा है, इस वाक्य में आप कौन सा सर्वनाम है, निजवाचक, प्रश्नवाचक, पुरुषवाचक य आप आजकल या कहा है, इसमें कौन सा है, तो यहाँ पर है निजवाचक सर्वनाम, तो friends यहाँ पर option A हमारा right answer है, next question पर आते हैं, विशेशन कौन सी संग्या है, भावचक, चातिवाचक, सहमूवाचक या फिर व्यक्तिवाचक, तो friends विशेशन की बात करें, तो यह है यहाँ पर हमारा right answer है, next है धरित्री का तद्वव रूप क्या होगा, धर्ती, भूमी, धरा या फिर धर, तो friends बात करें, अगर हम यहाँ पर धरित्री के तद्वव रूप की, तो वो है धर्ती, तो option A यहाँ पर हमारा right answer है, next है, हिंदी भारत के कितने राज्यों की है, नौ राज्यों की 10, 13 या फिर 15, तो friends इंदी भारत के 10 राज्यों में राज्यों की रूप में प्रियोग की जाती है, इन 10 राज्यों में जैसे की उत्तरप्रदेश, बिहार, मध्यप्रदेश, राजिस्थान, आधी प्रमुख है, तो friends यहाँ पर option B हमारा right answer है, जो की ह नेक्स question पर आते हैं, भारत के प्रमुख अव्यव हैं, sorry भाषा के प्रमुख अव्यव हैं, वर्ण सब्द पद वाके, वर्ण शब्द अनुच्छेद वाके, शब्द वाके, वर्ण विचार या फिर वर्ण शब्द वाके और भाशन, तो friends अगर हम बात करें भाषा के वर्ण भी बोलते हैं, तो यह इसका अव्यव है, तो यहाँ पर option A हमारा right answer है, वर्ण शब्द पद वाके, फर्स्ट कोस्चन है हमारा, पहचान का तच्सम सब्द है, options है, प्रत्य विज्ञान, प्रग्यान, अभिज्ञान या फिर अवधान, तो friends हम बात करें, पहचान के तच्सम शब्द की, तो वो है प्रत्य विज्ञान, तो option A यहाँ पर हमारा right answer है, next है, प्रभूत्व का तद्भव शब्द है, option से पहचान, पहुच, गुरुत्ता, गुरुत्व, तो friends बात करें, प्रभूत्व के तद्भव वर्ड की, तो इसका तद्भव शब्द है, प तच्सम कौन से शब्द है, options है, बहन उई, बहन पती, भगनी पती, या फिर इन में से कोई नहीं, तो friends बहन उई का शब्द का तद्भव शब्द है, वो है भगनी पती, तो option C यहाँ पर हमारा right answer है, next है, ब्रश्चिक शब्द का तद्भव रूप है, बिच्चु, ब्रपद, बर्र याँकि ब्रवर, तो friends ब्रश्चिक शब्द का तद्भव रूप है वो है बिच्चु से, तो option A यहाँ पर हमारा right answer है, next question है, निमलिकित मैंसे कौन सा सही नहीं है, अव्वे और क्रिया विशेशन में कोई अंतर नहीं होता, B अव्वे अविकारी होते हैं C सभी अव्वे क्रिया विशेशन नहीं होते, या फिर D क्रिया विशेशन अविकारी होते हैं, तो friends बात करें इसमें से कि कौन सा सही नहीं है, तो वो है अव्वे और क्रिया विशेशन में कोई अंतर नहीं होता है, जबकि friends अव्वे और क्रिया विशेशन में अंतर होता ह तो option A यहाँ पे हमारा right answer है next है वह लाचार है क्योंकि वह विकलांग है इस वाक्य में कौन सा अव्यव है options है संकीत वाचक, कारण वाचक, परिमान वाचक या फिस समुच्चे बूधक तो friends अगर हम बात करें इसके right answer की कि वह लाचार है क्योंकि वह विकलांग है तो इसके कारण वाचक क्योंकि इसके कारण बताया हूआ यह फिसले लाचार क्योंकि वह विकलांग है option B यहाँ पे हमारा right answer है next है निमलिखित मैंसे किस वाक्य में क्रिया विशेशन का प्रयोग नहीं है वह कपड़े साब्थ होता है वह दीरे दीरे पड़ता है आम मीच्छा है या फिर समों से ताजे बन रहे हैं तो friends हम क्रिया विशेशन की बात करें यहां पर तो क्रिया विशेशन की बात है कि आम मीच्छा है यानि कि आम कैसा है मीच्छा है तो यहां पर Option C हमारा Right Answer है, जबकि यहां पर कपड़े दोता है, क्रिया दे रखा है, पढ़ता है, बन रहे हैं, इन सब में क्रिया का बहुत हुआ है, लेकिन आम मीठाए में किसी भी तरह की क्रिया का प्रियोग नहीं हुआ है तो option C है यहां पर हमारा right answer है Next है जिस सब्द से kriya के होने का समय निर्धारे तो उसे कहते हैं कारक, काल, अव्वे, यवे क्रिया विशेशन तो friends जिस सब्द से kriya के होने का निर्धारन होता है उसे कहा जाता है काल तो option B हमारा right answer है नेक्स्ट है निमलेकित मैसे किस वाक्य में क्रिया विशेशन का अशुद प्रियोग हुआ है वह मन से पढ़ता है वह चुपचाप से चला गया तब की बात कुछ और थी या फिर पुस्तक उससे कहीं अच्छी है तो फ्रेंड्स इसमें हमें बताना है कि यहां पर क्रिया वि फ्रेंड्स चुपचाप चला गया यहां पर राइट सेंटन्स यह होना चाहिए ता लेकिन यहां है चुपचाप से चला गया तो यहां पर से लगाने के बाद यह जो वाक्य हमारा यह अशुद हो गया तो ऑप्शन भी यहां पर हमारा राइट आंसर है जबकि और ऑप्श रोते रोते कहा वह जाएगा तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें यहाँ पर कि क्रिया विशेशन का प्रयोग नहीं हुआ है तो वो है राम जाता है यहाँ पर क्रिया विशेशन का प्रयोग नहीं हुआ है तो option A यहाँ पर हमारा right answer है नेक्स्ट है निमलिखित मैसे किस वाक्य में क्रिया विशेशन अशुद रूप से प्रियुक्त है आप मेदी मदद करेंगे ना मानसिक दासता सदा काल से चली आ रही है वह ना सोता है ना खाता है या फिर वह दीरे दीरे चला जा रहा है तो हमें बताना है कि इसमें नेक्स्ट है संसकार का संदी विच्छिद है संस प्लस कार सं प्लस कार सं प्लस कार या फिर सह प्लस कार तो अगर हमें यहां पर संदी विच्छिद की बात करें तो इसका जो संदी विच्छिद जो राइट आंसर होगा वह होगा सं प्लस कार तो ऑप्शन भी यहां पर हमा उद्गम में प्रियुक्त उपसर्ग है उद्थ, उद्ध या फिर उद्थ. तो friends अगर हम बात करें, उद्गम में प्रियुक्त उपसर्ग की, तो वो है हमारा उद्थ. option b, हम पर हमारा right answer है. नेक्स्ट है संस्करण में प्रियुक्त उपसर्ग है सम, सम, सम या फिर संस तो फ्रेंड संस्करण में बात करें यहाँ पर कौन सा अगर यहाँ पर हम बात करें कि कौन सा उपसर्ग है तो वो है सम तो option भी यहाँ पर हमारा right answer है नेक्स्ट है सौकी गिंती को कहते हैं सतक, सती, सताब्दी या प्रतीशत तो फ्रेंट सौकी गिंती को कहा जाता है सतक तो option A यहाँ पर हमारा right answer है नेक्स्ट है गुरू के समी प्रहने वाला विद्यारती कहलाता है तो फ्रेंट्स जो गुरू के समी प्रहने वाला विद्यारती होता है उसको कहा जाता है अन्तेवासी तो option C यहाँ पर हमारा right answer है नेक्स्ट है परित्यक्त शब्द सही अर्थ क्या है जिसका परित्यक्त किया जा सके जो दान में दिया गया हो जिसे उदेश्च उपेक्षण पूर्वक छोड़ दिया गया हो या पर जिसका परित्याग आवश्यक हो तो friends अगर हम परित्यक्त की बात करें तो इसका आंसर होता है जिसे उपेक्षण पूरवक छोड़ दिया गया हो तो option C यहाँ पे हमारा right answer है friends इसका जो print है वो इतना clear नहीं है तो मैं कोशिच करूँगी कि आपको अच्छे से यह सारे questions करा पाऊं next question है रेंस्ट्रों किस भाषा की भाषा का शब्द है options है A जापानी, B फ्रांसी, C जर्मनी या फिर D रूसी तो friends बात करें अगर हम रेंस्ट्रों वर्ड की तो ये एक फ्रांसीची शब्द है तो option B यहाँ पे हमारा right answer है next है निमलिकित मैंसे कौन सा सब्द उपसर्ग रहित है परिरक्षन, निरूपन, सोसाशन या फिर ब्रहत तो friends अगर हम बात करें यहाँ पर उपसर्ग रहित वर्ड की तो वो है हमारा ब्रहत्तर तो option D यहाँ पे हमारा right answer है next है लिपसा शब्द कौन सा प्रत्य है आ, सा, पसा या फिर इन मेंसे कोई नहीं तो friends लिपसा सब्द में जो प्रत्य जुड़ा हुआ है वो है हमारा सा तो option D यहाँ पे हमारा right answer है next है अंगूठा दिखाने का क्या अर्थ है दोका देना, इनकार करना, खुशामत करना या फिर आदर पकट करना तो friends अगर अंगूठा दिखाया जाता है किसी भी व्यक्ति को तो इसका अर्थ होता है कि वो इसको धोका दे रहा है तो option A यहाँ पे हमारा right answer है धोका देना next है गोबर गड़ेश होना मुहावरे का क्या अर्थ है कि ये धिरे पर पानी फेरना, बेफकूफ होना, गोबर की पूजा करना या फिर गड़वड करना तो friends गोबर गड़ेश करने का मतलब होता है कि अगर आपने कुछ भी काम ऐसा किया है it means कि ये धिरे पर पानी फेरना तो option यहाँ पे A right answer है next है अन्य जल कौन सा समास है दिगू, ततपुरुष, अव्यभाव या फिर दुन्द तो friends अगर हम बात करें अन्य जल में कौन सा समास है तो वो है दुन्द तो option D यहाँ पे हमारा right answer है next है नीचे दिएगा शब्द समूम के लिए साही सब्द का chain कीजे तो friends अगर किसी की पतनी मर जाती है तो उसको विदूर कहा जाता है तो option C यहाँ पे हमारा right answer है next है नीचे दिएगा शब्द समूम के लिए साही सब्द का chain करना है जो किसी धर्म या विक्ती में आस्था ना रखे उसे कैसे क्या कहेंगे निशान्त, धर्म निर्पेक्ष, धर्म भीरू या फिर नास्थिक तो friends ऐसा कोई विक्ती जो किसी धर्म विशेश में आस्था नहीं रखता है तो उसको कहा जाता है नास्थिक option D हापे हमारा right answer है जबकि जो विक्ती किसी वी विक्ती या किसी वी धर्म में आस्था रखता है उसे कहा जाता है आस्थिक और उसका reverse होता है नास्थिक तो option D हापे right answer है तो friends ये next question पे आते हैं हम नीचे दिये गए शब्द समू के लिए सही शब्द चेन करना है किये गए एहसानों को जानने, समझने और मानने वाले को क्या कहते हैं सुवग्य, कृतग्य, कृतग्य या विग्य बताइए क्या होगा इसका answer ये क्यलाता है कृतग्य ठीक है next है पतित का परियावाची शब्द अधुगामी, कपूत, पापी या मलेच क्या हो जाएगा ए हो जाएगा अधुगामी next है होसला का विलोमार तक शब्द बताना है होसला, हताशा, उत्सा, इच्छा या संकल्प ए हो जाएगा हताशा next है जो बाटा ना जा सके के लिए एक शब्द है अपून, अतुलनिय, अपरिहार या अभाज्य क्या हो जाएगा डी हो जाएगा अभाज्य next है दुकाल का उपसर्ग है दुख, दुस, तू या दुख बताएगे क्या होगा दुकाल का उपसर्ग सी हो जाएगा दु next है छत्रिय का प्रत्य बताना है छत्रिय, क्या आरा ये, या, निय या अनिय बहुती सिंपल है ये की साउंट आ रिये, ये हो जाएगा next है निर्जन का संदी विच्छित क्या होगा नीधन रजन निर्धन जन नी धन जन या निह धन जन बताईए क्या हो जाएगा डी हो जाएगा निह धन जन next है अन्धे की लकडी का क्या होगा बहुत कमजोर होना, एक मात्र सहारा बिलकुल असमर्थ होना या किसी अन्धे विक्ती की छड़ी बी हो जाएगा एक मात्र सहारा next देखिए चक्मा देना मुहापरे का क्या अर्थ होता है परिशान करना, परिशानी में डालना, ठगना या इनमें से कोई नहीं क्या हो जाएगा c हो जाएगा ठगना next है एक पंथ दो काज कहावत का अर्थ बताएए एक चीज के अनेक चाहने वाले, एक साथ दो काम होना, एक रास्ते में दो काम करना या फिर इनमें से कोई नहीं क्या हो जाएगा, भी हो जाएगा एक साथ दो काम करना next question पर आईए दोनों हाथ में लड़ू मुहावरे का अर्थ बताना है किसी भोज में शरीख होना, दोनों हाथों में मोती चूर की लड़ू रखना, दो तरफा लाव या फिर उप्रोक्त सभी क्या होगा yes, c हो जाएगा, दो तरफा लाव next है, समानांतर शब्द का संदिविच्छेद समाना धन अंतर समान धन अंतर, समान धन अंतर या फिर समाना समाना धन अंतर yes, option b correct है, समान धन अंतर next question पर आईए, आपको बताना है कि दान बीर में कौन से समास है बहूब्री है, अब यही भाव है, द्विंदू है या पर ततप्रोश है क्या हो जाएगा, d हो जाएगा, ततप्रोश next है, सीमा पर डैश तैनात है, अब सीमा पर कौन तैनात होते हैं तो आप यह common sense से भी बता सकते हैं, सैना, दुश्मान, डाकू या पुलिस सीमा पर हमारी सैनात होते हैं, ठीक है next है, निम्नमे से कौन सा शब्द शुद्ध है अयोजित, आयोजित, आयोजित या फिर अयोजित क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, आयोजित next है, विम्नम्र का परियावाची शब्द क्या है, बहादो, शुशील, भक्त या विज्ञानी भी हो जाएगा, शुशील next है, ब्रक्षों के बड़े समूगों को कहते हैं क्या अकली, आगार, अमबार या वन next है, अब निम्लेकित शब्दों में आपको बिपितार्थक शब्दों बताने हैं दयालू का क्या होगा, उदार, कठोर, निर्दय या सदय क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा, निर्दय next है, विस्तीन का, सगीन, विकीन, विकिरन या प्रकीन यह हो जाएगा, संगीन, ठीक है next है, विक्सित का बताएगा, अब विक्सित का क्या होगा अब विक्सित, विकास्षेल, विकासहीन या अल्प विक्सित यह हो जाएगा, यहाँ पे अब विक्सित, ठीक है next है, सुद्ध सब्द का चेन कीजे, क्लेश, क्लेश क्लेश या फिकलेश क्या हो जाएगा बी हो जाएगा क्लेश नेक्स्ट है आलसी व्यक्ती जीवन में कभी भी सफल नहीं होते इस वाक्य में विशेश्य क्या है आलसी व्यक्ती सफल या जीवन बी हो जाएगा व्यक्ती नेक्स्ट है लक्षमन का प्रियावाची निम्ण में से कौन नहीं है सौमित्र, लखन, रामानुज या बलभद्र क्या हो जाएगा डी बलभद्र नेक्स्ट है जल में चलने फिरने वाले के लिए एक शप्त आपको बताना है क्या बोलते हैं उबैचर, जल्चर, सरीशरप या फिर ये सभी क्या हो जाएगा बी जल्चर नेक्स्ट है सम्मती का संदी विच्छिद है सम्धन्मती, संधन्मती, सद्धन्मती या फिर सम्धन्मती बताईए क्या हो जाएगा C हो जाएगा सद्धन मते ठीक है तो यह थे हमारे 2016 के पेपर में पूछे गए हिंदी के questions कैसे लगे प्लीज जुरूर बताइएगा ठीक है हम बात करेंगे बिए डेंटेंस एक्जाम के हिंदी के प्रिविएस यर की यह प्रिविएस पेपर जो हमारा है वो है 2017 का 2017 में इस तरह का पेपर आया था तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को आपको एक आइडिया लग जाएगा कि 2017 में हिंदी में कौन-कौन से questions पूछे गए वीडियो को लास तक देखेएगा इससे आपकी प्रैक्टिस भी बनी रहेगी और वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स क्या शेर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो तो प्ली जरूर बताएगा तो देखें कौन-कौन से questions जो है वो देखें कुछ लोगों का answer सही है आमलक का जो तद्वब शब्द है वो है option D आमला आमला को कहा जाता है आमलक ठीक है तिनका का तद्वब बताएगे अब आपको यहाँ पर तद्वब बताना है उपर पूछा तद्वब हम यहां तद्वब बताना है तिनका किसका त्रण का तिक्त का ताम्र का या त्वरित का पताईध की तिनका जो तत्सम शब्द होता है वो होगा हमारा त्रण ठीकों और अन्यशब्द जैसे की है तिक्त तीता का है तो आप यहां पर नोट कर लिजिए तीता तामर की यहाँ पर बात करें तो तामर होता है हमारा तामवा का और यहाँ पर अगर हम बात करें तोरित की तो तुरत जो होता है वो हमारा होता है तुरंत का ठीक है तो यहाँ पर आपको यह सब पदा चल गए अब देखिए अगर उपर का भी मैं आपको मीनिंग बता दूँ तो देखिए आदर्शिका का तदभव शब्द होता है RC क्या RC आम्र मतलब होता है हमारा आम और यहाँ पर अगर हम बात करें आपाक की तो आपाक है हमारा आवा का आवा ठीक है अब देखिए next आपको यह कॉशन्स भी मैंने कराए है अगर आप फिर से कहेंगे की अरवी शब्द कौन से होते हैं इन सबका आपको डिटेल में चाहिए तो आप कॉमेंट करके बता दीजेगा हम फिर से रिवीजन कर लेंगे वैसे मैंने आपको कराए हुए है लेकिन फिर से हम इन डिसकस कर लेंगे ओके देखिए तकदीश शब्द जो है वो है हमारा अरवी शब्द तो option D हमें हमारा राइट है नेक्स्ट है निमलेकित मैंसे कौन सा शब्द तत्सम नहीं है प्रागून, दुईसिस्टी, पीडी या फिर विग्रे कौन सा इसमें तत्सम शब्द नहीं है बताएए देखिए यहाँ पर बात करें तत्सम शब्द नहीं है तो वो है हमारा यहाँ पे पीडी यह हमारा तत्सम शब्द नहीं है यह तदवब शब्द है इसका तत्सम शब्द होता है पीठी का और इसके अतरक्त बात करें यह प्रागून की और दुईसिस्टी और विग्रे की तो ये शब हमारे क्या हैं तत्सम शब्द हैं और अगर इनके मीनिंग की बात करें तो प्रागून को कहा जाता है पाहुना, दुईसिस्टी हो गया हमारा बासथ और विग्रे हो गया हमारा बीघा, तो यहाँ पर तत्सम शब्द नहीं पूछाता तो आप्शन सी यहाँ पर पीड़े हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है सबको, अब देखी, नेक्स्ट, जिन शब्दों का रूप सदेप समान रहता हैं उन्हें क्या कहते हैं, अव्यप, वचन, क्रिया या लिंग, बताएए, जिनका रूप सदेप समान होगा उन्हें हम क्या कहेंगे, देखिए, ऐसे शब्द जिनका रूप हमेशे समान होता है, वो हमारे क्या कहलाते हैं, अव्यव कहलाते हैं और अव्यव को अगर हम इसका शाब्दे कर देखें तो देखें इसको ऐसे बात करेंगे आ प्लस वे अव्यव हमारा इस तरह से वना अव्यव और जो वे हो ना हो उसे अव्यव कहते हैं इसे अविकारी शब्द भी हम कह सकते हैं क्योंकि इसमें किसी प्रकार का कोई विकार नहीं होता है, ये सदेर समान रहते हैं, इसलिए इसको हम विकारी शब्द भी बोल सकते हैं, अविकारी शब्द ठीक है, तो यहां पर इसका जो राइट आउंसर है वो है option A, अव्वे, 56 question देखिए, धीरे चलो में अव्वे का कौ सा लग प्रकार है, क्रिया विशेशन, समबोधन वाचक, समुच्चव, बोधक या फिर विसमें बोधक, बताईए, देखिए, धीरे चलो में बात करें, तो A, ये राइट आउंसर होगा, क्रिया विशेशन, क्योंकि देखिए, यहां पर धीरे चलो में जो क्रिया मीनिंग की बात करें, तो जो शब्द के अर्थ में विशेशन प्रकट करता हो, उन्हें क्रिया विशेशन कहते हैं, जैसे कि धीरे चलो, अब यहां पर धीरे क्या हो गया, क्रिया हो गया, और जो चलो हो गया, वो क्या हो गया, क्रिया की विशेशता हो गया, तो यहां पर इसलिए क्रिया विशीशन हमारा अव्वे का प्रकार यूज हुआ है। नेक्स्ट है किस प्रकार में परिमान बाच्चक क्रिया विशीशन होता है। खिल का मेदान लंबा है, पंकज अच्छा गायक है, मैं सफित कमीच पहनता हूँ, इस बार बारिश में बहुत उले पड़े, बताइए। कौन सा आपके अकॉर्डिंग राइट आंसर होगा। देखिए, परिमान बाच्चक की बात की गई है, तो जहां पर हम नाप तोल कर सकें। वहां पर हमारा यहां परिमान बाच्चक आता है, इसलिए देखिए, यहां पर जो ऑप्शन डी है, इस वार बारिश में बहुत उले पड़े, यह हमारा परिमान बाच्चक क्रिया विशेशन हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट देखिए, निमलिकित मैंसे कौन सा शब्द कालवाचक क्रिया नहीं है, बारी-बारी, भीतर, आज, या फिर यथा संभव। देखिए, कालवाचक क्रिया की बात की गई है, तो यहाँ पर कालवाचक क्रिया का मतलब यह है कि जो हमारा हमें काल बताए, जैसे कि आज है, आज हमें काल बता रहा है, आज का दिन, और अगर कल होता तो यह बताता कल का, यानि कि एक हमें पर्टिकुलर हम यहाँ पर बात करें तो एक काल वाचक का काम बताए यानि कि समय बताए समय संबंदी चीज़े बताए तो आज यानि कि एक समय है कल वो भी एक समय होगा तो ऑप्शन से यहां पर आज हमारा राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है निम्ण मैंसे किस वाक्य में किरिय विशीशन का अशुद्ध प्रियोग हुआ है वह बहुत तेज दोड़ता है तुम यहीं ठेरो सारे कलाकार उपर है धूप में चला नहीं जाता बताए इसमें से कौन सा राइट होगा आपको अशुद्ध प्रियोग बताना है याद रखिए कौशन को ठीक से पढ़ा करिए कई वार इस तरह से गड़बड हो जाती है एक्जाम में देखिए तेज दोड़ता है कलाकार उपर है यहीं ठेरो यह सम्में क्रिया विशेशन सही तरह से यूज हुआ है लेकिन बात करें धूप में नहीं चला जाता में क्रिया विशेशन सही तरह से प्रियोग तो नहीं हुआ है यह अशुद्ध है इसलिए यहां पे option day हमारा right answer हो जाएगा अब next question देखिए निम्न मैंसे किस वाक्य में क्रिया विशेशन का प्रियोग नहीं हुआ है लगता है तुम मुझसे मिलना नहीं चाहते देखिए टुटाओन 17 में क्रिया विशेशन से बहुत question कियेगा इसलिए क्रिया विशेशन को अच्छी तरह से पढ़ेग उसे थोड़ा भी कुछ कहा कि काम बिगड़ जाएगा मुहन से खाया नहीं चाहता बालक तेज दौरता है किसमें प्रियोग नहीं हुआ है बताईए देखिए लगता है तुम मुझसे मिलना नहीं चाहते इसमें तो क्रिया विशेशन है उसे थोड़ा भी कुछ कहा तो काम बिगड़ जाएगा ये भी सही है बालक तेज दौरता है अब दौरना क्या हो गया क्रिया हो गई और तेज क्या हो गया उसकी विशेश्टा हो गई तो ये भी है लेकिन यहां पर ऑप्षण सी जो मौन से खाया नहीं जाता यहां पर तो कोई विशेश्टा नहीं बताई गई है क्रिया विशेश्टा सही से प्रयोग नहीं हुगा इसलिए यहां पर ऑप्षण सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा अब नेक्स्ट कॉशन को देखिए वह गलती होने से डड़ती है वाक्य में उच्छित क्रिया विशेश्टा सब्द कौन सा आएगा बहुत तेज अचानक या धीरे-धीरे बताईए कोई इंसान गलती होने से कैसे डरेगा बहुत डरेगा तेज डरेगा अचानक डरेगा धीरे-धीरे डरेगा देखिए यहाँ पर बात करें तो राइट आंसर हो जाएगा वह गलती होने से बहुत ड़ती है यहाँ पर ए होगा क्योंकि देखिए बहुत में क्या आ रहा है हमारा परिमान वाचक आ रहा है बहुत कम यह सब क्या वर्ल्ड होते हैं और परिवान बाचक्रिय विशेशन में भी इसमें अधिक्ता बोदक का भीद बताया गया है इसलिए यहां पर option A हमारा बहुत right answer हो जाएगा ठीक है बहुत correct कर लिजेगा तेज जो है वो मुझसे गल्दी से लग गया था ठीक है अब देखें अब यहां पर कुछ संदिविच्छिद आ गई है देव्यरपन का संदिविच्छिद क्या होगा देखें इ हमारा या बना ये किसमें आता है बताये इ या बनती है बड़ी वा बनती है छोटा उ रा बनता है बड़ा उ ला बनता है ये किसके उधारण है ये हमारे यन संदि के हैं ठीक है तो यानि कि ये यन संदि है और इसका संदिविच्छिद कैसे होगा इ वना हमारा यहा पर क्या या तो ये क्या हो जाएगा देवी धन अरपण देवी अरपण ठीक है तो यहाँ पर option कौन सा हो जाएगा आपके according भी right answer हो जाएगा option भी इसमें हमारा यण संदी है और बस यही है आपको यही पूछा जाएगा कभी कभी आपसे नाम भी पूछ सकते हैं आपटावनती और जो रावनता है बड़ा हुमारा कहें होता है अब देखे कि शर्ब्द में उपसर्बं प्रियोग हुआ है उपकार प्रेख कना आपन या फिस्बह शामजदाब उपसर्ग मतलब जो पहले बाद में लगते हैं और जो प्रत्ते होते हों, वो पहले लगते हैं, बताईए. देखिए, उपसर्ग जो इसमें है, वो है option A, उपकार. ठीके, उपकार, यानि की उपकार, यह हमारा उपसर्ग है, सुरी मैंने गलत बोल दिया था, उपसर्ग जो है, वो पहले लगते हैं, और जो प्रत्ते होते हैं, वो बाद में लगते हैं, ठीके, तो उपसर्ग में यहाँ पर उप हमारा उपसर्ग है, कार हमारा क्या है, मूल को बातब में लगाते हैं अब देखें यहां पर उपसर्ग के में अनिक्षा में प्रयूक्त उपसर्ग अनिक्षा में और उपसर्ग आंगे देखेंअ क्या लगा है अ अनि या फिर अं देखिए पहले इसको आप अलग-अलग कर लिजे अनिक छा को क्या हो जाएगा अन धन इच्छा ठीक है तो देखिए अन हमारा ये वाला इसमें याद रखिए ये वाला नहीं आएगा हलंत वाला आएगा तो option भी यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा next है इंद्रियों को वश में रखने वाला क्या कहलाता है यानिकी अब ये एक शब्द है इंद्रजीत, इस्ट, इंद्रेजीत याफर इप्सित बताएगे यहाँ पर इंद्रियों को वश में रखने की बात की जा रहे हैं तो इंद्रियों को जी वश में कर लेता है उसको बोलते हैं इंद्रीय जीत और इसकी अतर démocrate अगर हम देखें इंदर जीत तो इंदर जीत होता है इंदर को जीतने वाला इस्ट होते हैं हमारे जिसके मैं अकाउंट चाह हो और इपसित की अगर बात करें तो इपसित यहाँ पर हमारा कहलाता है जिस बस तू को चाहा गया हो तो यहाँ पर इंदरियों को बश्की बात करन अब जिसका अनुभावी, अनुभूत, अनुभवयोग्य या फिर हमारा अनुभाव्य बताईए देखे, इसका जो राइट आंसर होगा, आप बलकुल सही बोल रहे हैं इसका जो राइट आंसर है, जिसका अनुभव किया गया हो, वो होता है हमारा अनुभूत तो अप्शन भी यहाँ पे हमारा राइट है अब देखे, नेक्स्ट, निर्वर्चनिय शब्द का सही अर्थ क्या है मन को आनन्दित करने वाला, जिसको राप्त ना किया चाह सके जो संपूर्ण गुणों से युक्त हो, या फिर जो गौणी द्वारा व्यक्त ना किया चाह सके पताईए क्या होगा राइट आन्सर, आन्सर करिए जल्दी जल्दी, देखिए निर्वर्चनिय का सही अर्थ होता है जो वार्णी दौरा व्यक्त ना किया चाह सके, निर्वर्चनिय मतलब जिसको बोलाना चाह सके यानि कि जो वाणी दौरा व्यक्त ना किया जा सके तो option D हमारा यहां पर right answer हो जाएगा ठीक है ना? सबका सही था, next move करते है वकील अब बताए किस भाषा का शब्द है फार्सी है, अर्वी है, तुर्की है या फिर पुर्तगाली है देखिए यहां पर बात करें बकील की तो बकील जो है वो हमारा अर्वी भाषा का सब्द है तो option B यहां पर हमारा right answer हो जाएगा next है निमलिकित में से कौन सा उपसर्ग रहित शब्द है सैयोग, विदेश, अत्यदेग या फिर सुरेश बताएए देखिए आप सबका वो कर लिजिए आप जब उनको विवाज़ित करेंगे तो उनका मीनिंग आना चाहिए जैसे सैयोग, सधन योग, ठीक है विदेश, वीधन देश, तो मीनिंग है इसका अत्यदिक अती को भी आप कर सकते हैं ठीक है, अब यहाँ पर अत्यदिक भी हो सकता है लेकिन सुरेश नहीं हो सकता, शू, धन, एश इसका कोई मीनिंग नहीं होता तो option day यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा ठीक है ना समझ में आगे सबको अत्यदिक में अती होता है सैयोग में सा होगा, विदेश में वी होगा लेकिन सुरेश में सू का कोई मीनिंग नहीं होता यानि कि last में जो बचेगा उसका कोई मीनिंग नहीं निकल कर आएगा next है महिमा शब्द में किस परकार का प्रत्य है हिमा, मा, आ और इमा आप ऐसे करके करिए महिमा, क्या मीनिंग आपका निकल कर आया यानि कि महा प्लस इमा महा क्या हो गया, यहाँ पर मूल शब्द और इमा क्या हो गया प्रत्य हो गया, तो यहाँ पर option D यहाँ पर हमारा right answer है ठीक है, जी आप जितना पढ़ेंगे नहीं आपको practice में आएगे questions, आडे हातों लेना यानि विपत्ति आना, कर्तव्य पूरा करना खरीखोटी सुलाना यानि आलोचना करना बताए आडे हातों लेना का क्या मतलब है देखिए जब भी किसी को आडे हात लिया जाता है तो हम क्या कहते हैं, आने दो से हम उसको आडे हात लेगे आडे हातों लेना, तो option भी हापे हमारा right answer है next है सूरज को दीपक दिखाना का क्या आर्थ है रोशनी में अंदिकार होना, किसी विक्ती की तुच्छ प्रसंसा करना प्रभाव स्थापित करना या फिर सम्मान बढाना, बताएए देखिए सूरज को दीपक दिखाने आप ऐसे निकाले, देखिए सूरज को दीपक दिखाने जुरत ही नहीं क्योंकि सूरज में तो खुद इतना प्रकाश होता है उसको दीपक दिखाने से क्या फायदा है तो इसका मतलब यह है किसी व्यक्ति की तुछ प्रसंसा करना है यानि कि वो व्यक्ति भूती प्रसंसा योग्य है लेकिन उसके आपने बस छोट थोड़ी सी तुछ प्रसंसा कर दी सेव उसी तरह से जैसे कि दीपक सूरज को आपने दीपक दिखा दिया उसमें खुदी इतना तेज है उसको दीपक दिखाने से कोई फायदा नहीं है तो ऐसे ही यहाँ पर option भी किसी व्यक्ति की तुछ प्रसंसा गरना हो जाएगा तो option भी right है नेक्स्ट देखिए यहाँ पर अग पंचानन में कौन सा समास है ततपुरुष, विभभुब्री, दिखु या फिर कमधार रहे देखिए आपको पता होना चाहिए कोई भी समास उसमें पूर्वपत संख्या वाचक होता है तो उसको हम दिखु समास कहते हैं तो इसमें पूर्वपत संख्या बाचक है क्योंकि देखिए इसमें शुरू में लिखा है पंच नानन यानि पांच तो यहाँ पर ऑप्शन सी क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा फिर है नीचे दिएगा शब्द समु के लिए साही सब्द का चैन कीजें युद्ध की एक्षा रखने वाला मुमुक्षू, बहुशूत, युजूत्सू या फिर मौक्तिक तो देखे जो युद्ध की एक्षा रखता है उसको क्या बोला जाता है जल्दी जल्दी आंसर करिए इसका आपके अकॉर्डिंग क्या होगा देखे युद्ध की एक्षा रखने वाले व्यक्ति को बोला जाता है युजूत्सू तो option C यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा फिर है दिशाएं ही जिनके वस्तर हैं अब दिशाएं जिनके वस्तर हैं उनको क्या बोलते हैं विशंबर, द्विपाल, बैगंबर या फिर दिगंबर किन के लिए युजू किये जाती है दिशाएं ही जिनके वस्तर हैं ये शब्द कहा जाता है दिगंबरों के लिए तो यहाँ पर option D हमारा right answer है ठीके तो ये दिगंबर के लिए कहा जाता है नीचे दिएगा शब्द समू के लिए सही शब्द का chain कीजिए वह कवी जो तच्छं कविता कर सके अब तच्छं कविता कवुश्तर के उसके लिए क्या करते हैं लिखेंगे आशू कवी कुशाग्र आशूलिपी या फिध्वान बताईए क्या होगा आपकी according answer देखिए यहाँ पर पूछा गया है तत्षण कभिता कड़ सके तो उसके लिए जो शब्द यहाँ पर यूज किया जाएगा वो होगा हमारा यहाँ पर आशु कवी तो यहाँ पर option A यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा next है त्रश्णा का परियावाची क्या है तो अब हमें यहाँ पर त्रश्णा का परियावाची बताना है मकरंद, सहचर, रसिका या फिर लिपसा तो त्रश्णा हम किसके लिए यूज करते हैं देखिए त्रश्णा के अगर हम बात करें तो यह होता है जो हमें किसी चीज की ल होता है और लालच को बात करें तो नीन हें और हमें किया दिखाई देरा रिप्सा वी किसी चीज का बहुत जाधा लालछ करना लालच करना रालस रखना विलाश रखना किसी की तुर्षना होना यह सब ही कहां ईक दूसरे के प्रहाएव तो option D यहां पर हमारा right answer हो जाएगा नेक्स्ट है उस श्रंखल का विलॉम आर्थक शब्द क्या होगा सामान्य परवर्ति रूणिवादी या फिर विनम्र बताएं उस श्रंखल का विलॉम शब्द यहां पर अगर हम बात करें तो वह हो जाएगा हमारा विनम्र जबकि अन्य शब्द का विलॉम शब्द देखें तो देखें यहां पर हमें क्या दे रखा है विलॉम शब्द विशेश जैसे की परवर्ति परवर्ति का यहां पर देखें तो उसका हो जाएगा पूरवर्ति सामान्य का हो जाएगा यहां पर विशेश इसका हो जाएगा पूरवर्ति और रोणी वादी की यहाँ पर हम बात करें, तो इसका हो जाएगा सोचंद वादी, तो यहाँ पर उश्रंखल का क्या हुआ? विनम, ठीके? तो यहाँ पर option D, विनमर हमारा राइजा आंसर हो जाएगा, अब देखें यहाँ पर, 79 वह कथा जो जन साधारण में प्रचलित हो क के लिए एक शब्द बताएं, कथित की वंदनती, आपचारिक उलेखनी है, पताएं क्या होगा? देखें जो जन साधारण में प्रचलित होती है, उसके लिए जो हम वर्ड यूज करते हैं, वो होता है कि वंदनती, यानि कि जो लोगों में प्रचलित है, कथित कही गई हो, आपचारिक होता है, जो मतलब किसी विशेश रूप से कही गई हो, आपचारिक का मतलब होता है, बिल्कुल सबकी सहमती से, यानि कि उसकी बिल्कुल प्रमाणिकता हो, उसको बोलते हैं, उलेखनी है, यानि जिसको आप उलेख करें, यानि कि उसको बहुत अच्छे से आप बताएं चीज़ को व्याख्या करें वो होता है हमारा उलेखनी है ठीक है फिर है निश्कपट शब्द में उपसर्ग क्या है पताए इसमें उपसर्ग देखिए जब भी आदा शाकी बात की जाएना है तो हमेशा जब भी आपको पूछा जाए तो हलंत वाले शाक पर आंसर करिएगा तो option C right है जो इससे पहले की questions थे उसमें ही मैंने आपको बताया था तो उसमें भी इसी तरह का शा आया था तो वहापे भी हलंत का अंसर आया थ ठीक है तो हलंत वाला करिएगा बिना हलंत वाला मत करिएगा फिर है प्रत्य शब्द क्या होगा पताये ए बी सी डी में से आपको क्या लगता है देखिए प्रत्य बना है यहाँ पर कौन सी संदी हो गई यन संदी हो गई ठीक है और देखिए यहाँ पर प्रती प्लस आय य कि नेक्स्ट देखिए कि सचिदानंद शब्द का संदी विच्छिद है सत चित आनन्द सचित तद आनन्द सचिदानंद सद चित आनन्द बताइए और अगर आप बता सकते हैं तो संदी का नाम भी बता दीजेगा अगर आपको आंसर मिल जाता है तो कि देखिए अगर हम सचिदानंद की बात करें तो सद चित आनन्द की राइट आंसर होगा ए और इसमें जो संदी है वो है व्येंजन संदी किसी कहते हैं तो देखिए कभी भी व्येंजन में दूसरा व्येंजन या स्वर का मेल होता है मेल हो या मेल होने से कोई विकार उत्पन हो तो वहाँ पर वेंजन संदी कहलाती है इसके अंदर हमारी वेंजन संदी है सत चित आनन्द ठीके तो इससे बना सची दानन्द ठीके तो option A right है next है यह है मूँ और मसूड की डाल का अर्थ है क्या है मसूड की डाल का महंगा होना मूर्ग अच्छी बस्तू की कद्र नहीं करते अपनों के बड़े व्यक्तियों से में गिनना अपनी योगिता से अधिक पाने की उमीद बताईए अब यह मूँ और मसूड की डाल है क्या होगा इसकर्थ देखिए यह मूँ और मसूड की डाले का मतलब यहां पर यह है कि आप उसकी लाइक नहीं है लेकिन उसको खुद के उसकी लाइक समझना यानि कि अपनी योगिता से अधिक पाने की उमीद रखना यह होता है यह मूँ और मसूड की डाल की बात है तो यहां पर देखिए option D right answer हो जाएगा 2017 में यह question आए है यह पूरा पेपर 2017 का ही है ठीक है फिर है चित्रपा चर्णा का अर्थ है खुशिया मनाना अत्यांद प्रिया होना शोभा बढ़ाना या फिर सदा इस्मरण रहना बताईए देखिए चित्रप चर्णा का मतलब यहां पर चित्रपर यानी की दिमाग पर दिमाग में हमें कौन सी चीज जो हमें हमेशा याद रहती है इससे याद रखिए तो यह हो जाएगा option D सदा इस्मरण रहना यानि कि हमेशा याद रखना ठीक है next हाते हैं हमें यहां पर अर्थ बताएं अशर्फियां लूटें कोईले पर मोहर यानि कि इसका बताना है इसका अर्थ क्या होगा च्छोटी वस्तो की सुरक्षा में अधिक हुए संपूर्ण लाप स्वेम उठाना मूलेवान बस्तू किया पेक्षत तुच्छ वस्तू पर ध्यान या फिर आयसे अ अशर्फियां लुटा दी लेकिन आप कोईले को आप इखटा कर रहे हो यानि कि तुच्छ वस्तू पर ध्यान दे रहे हो तो आप्शन सी राइट है नेक्स्ट देखिए हसुए के ब्या में खुर्पे का गीत कहावत का क्यार्थ है शादी में गीत गाना जशन मनाना असंगत बाते करना या फिर निचले स्तर की बाते करना बताईए देखिए हसुए के ब्या में खुर्पे का गीत का मतलम यहां पर यह है असंगत बाते करने से तो यहां पर ऑप्शन सी हुमारा राइट है नेक्सट है अत्युत्तम के संद्यृच्चेतका सही विकल्प चुनि अत्यृच्ट देखिए यृच्टम कुछ मीनिंग नहीं होता बट पहले हम सारे देख लेते हैं अत्यृच्टम अत्यृच्ट थनृच्टम बताईए संदिविच्छे जब भी आप करते हैं तो ये देखा करिए कि उनका meaning कुछ बन रहा है आपस में या नहीं देखे युत्तम का कोई meaning नहीं होता तो ये कट जाएगा ठीक है ना, उसके बाद अत्य का कोई meaning नहीं होता और अतिय का कोई meaning नहीं होता अती का मीनिंग होता है और उत्तम का भी मीनिंग होता है तो यहां पर option भी right answer हो जाएगा clear है ना सबको यह बहुती simple trick है जिसके basis पर आप इस तरह से अपने संदेविचित सही कर सकते हैं अगर आपको कोई ऐसा भी आता है जो आपने कभी पढ़ा नहीं है तो सबसे पहले यह देखिए संदेविचित करने क्याद उनका मीनिंग निकल रहा है या नहीं इसके business पर वो आपका हमेशा सही जाएगा ठीक है फिर है गर्व सूनने शब्द में समास है कर्म तत पुरुष करन तत पुरुष संपरदान तत पुरुष या फिर अपना दान तत पुरुष बताएगे देखिए गर्व सूनने की यहां पर बात करें तो यहां पर इसका जो राइट आंसर होगा वो ओप्शन भी करन तत पुरुष अब यह करन तत पुरुष क्यों है तो यह भी आप समझ लिजे देखिए करन तत पुरुष समास हमेशा वहां आता है जहां करण, कारण, चिन्द का लोप होता है जैसे कि गर्व शूनने है तो गर्व शूनने का मतलब क्या है गर्व से शूनने यहां से कारक चिन्द का लोप होता है यानि कि से आएगा बीच में गर्व शूनने मतलब गर्व से है ठीक है तो से किसमें आता है करण में आता है करताने कर्म को करण से ठीक है तो से होने की कारण यहाद रखना पड़ेगा कि क्या आता जैसे करताने कर्म को करण से संपरदान के लिए अपदान से अलग होने के लिए यानि कि करण में तो से आ रहा है और जो अपदान में से आ रहा है इसलिए यहां पर यह वाला जो से है इसलिए यहां पर करण का रखे और अगर यहां पर कोई चीज अलगोने की बात होती तो हम अपादान पर टिक करते हैं ठीक है तो option भी राइट है नेक्स्ट है डैस ड्रस्ट्री रास्टेता का आधार है धर्मानुसार धर्म निर्पेक्ष धर्म सम्मत या फिर धर्म सापेक्ष बताईए देखिए रास्टे के आधार की बात करें तो धर्मानुसार ये तो रास्ट की बात नहीं है धर्म सम्मत ये भी नहीं है और धर्म सापेक्ष भी नहीं है जबकि धर्म निर्पेक्ष क्या है धर्म निर्पेक द्रश्टी रास्टेता का आधार है तो आप्शन भी यहाँ पर र एकांग शद्ध वरतनीzna one over ton three चाहिए अगर बताने सब्सक्राया है देखिए अगर हम यहां पर बात करें तो शुध्यवरतनी सब्सक्राइब टिरी है जब कि बाकि आमसे अशुद्ध है रहा हमारे बानों बाम भगते डिक,सбы आहें भी सद्ध लगोंग्श। एतिहासिक में छुटी एकी मात्र आएगी और ये व्रक्ष हमाईशा इस तरह लिखा जाता है ठीक है तो ये भी गलत है अकांगशा सही है तो डी यहां पर आइडा आंसर है नेक्स्ट कोशन देखिए निम्लिकित में से कौन सा शब्द यामनी का प्रयावाची नहीं है निशा रजनी बिभावरी या फिर दिवस कौन सा नहीं है देखिए दिवस जो है वो तो दिन का है जबकि यहां पर यामनी का पूछा है जिसका होता है निशा जो कि हमें गिविन है फिर है रजनी ये भी हमें दिया हुआ है बिभावरी ये भी हमें दिया हुआ है तो ये सारे क्या है यामनी के हैं जबकि दिवस नहीं है तो आधी रात का समय क्या कहलाता है सर्वरी, बिभावरी, निशा या पर निशेत। देखिए निशा विभावरी ये तो भी हमने पढ़े थे ये किस के थे यामनी के थे जबकि यहाँ पर आधीरात का पूछा है तो आधीरात का होगा निशित तो option D right है अब यहाँ पर हमें विपरिटार तक शब्द बताने हैं तो देखिए कर्शन का क्या होगा कनिस्ट, सिक्थ, अब कर्शन या फिर विकर्शन बताईए बहुत सिंपल है ये तो देखिए कर्शन का व्लॉम शब्द होगा विकर्शन ठीक है अन्य शब्द जो है उनका भी आप सुन लीजे कनिस्ट का हो जाएगा इसका वरिस्ट और सिक्थ की यहां पर बात करें तो इसका होगा रिक्थ, अब कर्शन का यहां पर क्या हो जाएगा आकर्शन ठीक है ये सब क्या आपने नोट कर लिए होंगे अब यहां देखिए शुशुप्त का बताईए बलॉम शब्द स्रेष् पताईए देखिए यहां पर शुशुप्त की बात करें तो शुशुप्त का है वलॉमशब्ध जाग्रित अब यहां पर हम शुरेश्ट की बात करें तो इसका भी नोट कर लीजिए स्रेस्ट का होता है अधम कैसे तरह से लिखेंगे अधम और यहाँ पर मृत की बात करें तो मृत का तो आपको बहुत ही सिंपल है आप सबको पता होगा जीवित होना और कृतिगनिका बात करें तो कृतिगनिका भी आपको पता होगा कृतग्य है ठीक है अब बात करते हैं वि देहें बिहित्माने होगा इसका व्लॉम्शब्द निशिद ठीक है और सुगम की बात करें तो सुगम का भी लिख लीजिए आप सुगम का होगा दुरगम असित का होगा सित स्थूल का होगा सूक्ष्म ठीक है फिर है next शुद्ध शब्द का चैन कीजिए दीरगायू दीरगायू दीघायू दीरगायू बताएए क्या होगा देखिए आप खुदी पढ़के देखिए दीर यानि दी के बाद रा आ रहा है इसमें दी के बाद इस तरह से रा नहीं लिखते और ये तो बाद में पीछे चला गया तो ये भी कट गया इसमें तो रा है ही नहीं तो option a right answer होगा दीर गाई हो ठीक है आप नेक्स्ट देखिए नौका नौका शब्द का परियाय क्या होगा तिया तरंगिणी तरी या फिर तरण निजा बताईए देखिए नौका शब्द के प्रयायवाची शब्द की बात करें तो वह होगा हमारा तरी जोकि option c यहाँ पर और इसमें हम देखें इसके अत्रिक्ट जैसे नौका के प्रयायवाची शब्द तरीणी होता है लेकिन यहाँ पर तरंगणी है तो यह तो नहीं होगा और आप इनको भी नोट कर सकते हैं हो सकता है एक्जाम में इन से पूछ लिया जाए क्योंकि कई वार एक्जाम में क्या होता है इस वार यह पूछे गए हैं आपसे जैसे की तरी पूछा गया है तो नेक्स ताम जो एक्जाम होगा तो नौका को तो आपको option में दे देंगे और इस तरी को आपको question में दे देंगे यानि कि वही चीज होती है बस गुमा देते हैं ठीक है इसलिए कहा जाता है यह जरू solve करने चाहिए देखिए मैंने आपको 14, sorry 15, 16 का करा दिया है यह 17 का है इसके बाद 18, 19 और 2020 का वह भी आपको करा दिया जाएगा पूरी practice करिए ठीक है अब है तीनो कालो को जानने वाला क्या कहलाता है त्रिकालग्य, त्रिकालदर्शी, त्रिकुटी या फिर त्राग्ता बताईए देखिए यहां पर तीनो काल की बात की जा रही है तो तीनो कालों को जानने वाला कहलाएगा हमारा त्रिकाल लग्या है इसके अत्रिक तीनो कालों को देखने वाला यहां पर जानने वाला है यहाँ पर देखने की बात होती तो यह होता है त्रिकाल दर्शी और अगर ब्रकुटियों के मद्य स्थान को त्रिकुटी कहते हैं और अगर किसी से छुटकारा दिलाने वाले की बात की जा रही हो तो वो होता है त्राथा. ठीके? तो option यहाँ पर A right answer हो जाएगा तिरका लग गया Next देखिए संस्कृती शब्द का विशेशन क्या है संस्कृत, सांस्कृतिक, सांस्कृति या फिर संस्कृतिक बताईए विशेशन बताना है यानि संस्कृती की विशेशन की बात करें तो संस्कृत कोई विशेशन नहीं है यह भी नहीं है, यह भी नहीं है संस्कृतिक है, तभी यहाँ पर option हो जाएगा हमारा correct अब है सब्द धन रिशी इससे बनी संदी क्या होगी दीर, यन, वेंचन या फिर गुण बताईए देखिए सब्द रिशी में जो संदी है, वो है हमारे यहाँ पर गुण संदी अब गुण संदी क्या होती है, तो ये भी आप नोट कर लीजी, अगर नोट करना चाते हैं तो जब A या बड़ा A के आगे छोटी E या बड़ी E आती है, तो इसके स्थान पर E हो जाता है इसी प्रकार आ और बड़े आके आगे उ आएगा तो बड़ा उ हो जाएगा ओ आएगा तो बड़ा ओ हो जाएगा और आ और आके में अगर री आती है क्या आता है अगर री आती है तो वो क्या बन जाती है अर क्या बन जाएगा अर तो इसे हम गुड़संदी कहते हैं तो यहाँ पर क्या है सब्तर रिशी यानि सब्तर रिशी तो option यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा B, right answer हो जाएगा यहाँ पर हमारा, sorry D, यहाँ पर गुड़संदी, right answer हो जाएगा यह भी एक इंटेंस exam के 2018 के पेपर की, तो start करते हैं वीडियो को आपको पसंद आती है, तो like कीजे, friends की share कीजे, और किछी भी तरे की कोई भी query हो तो please जुरूर बताएगा start करते हैं, देखिए यहाँ पर questions शशक का परियावाची शब्द है, खर्गोष, चंदर्मा, शिशू यहाँ पर बात करें, शशक के परियावाची शब्द की, तो इसका right answer होगा, वह होगा, यहाँ पर option number A, खर्गोष, ठीक है next है, गंगा गए, गंगा दास, जमना गए, जमना दास, लोकुत्ती का सायर्थ क्या है, अपने काम से काम रखना, तीर्थ यात्रा करना, मान भक्त होना, या फिर अफसरवादी होना, बताएए क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, अफसरवादी होना next है, सूरे का परियाए आपको पताना है, जो नहीं है, भासकर, मयंक, दिवाकर, सविता यह हो जाएगा, यहाँ पर मयंक, ठीक है, next आईए, प्रत एक का संदे विच्छेद, प्रती प्लस एक, प्रत्य धन एक, प्रत्य धन एक, प्रत्य धन एक, प्रत्य धन एक क्या हो जाएगा ए बी हो जाएगा शास्त्रग्या नेक्स्ट है पुराण में एक प्रत्य सयुक्त होकर सब्द बनाता है कौन सा पौराणिक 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 या फिर पौराणिक बताईए बहुत ही आसान है क्या हो जाएगा एक हो जाएगा पौराणिक ठीक है नेक्स्ट है हाथ से हतियाना यानिकी हाथ से हतियाना लाच से लतियाना संग्या में बनने वाली क्रिया को क्या कहेंगे प्रेनार्थ पूर्वकालेक, स्वैक्तुक्रिया या फिर नामधातुक्रिया. क्यों हो जाएगा इसका? दी हो जाएगा नामधातुक्रिया. Next है मीठा विशेशन से भाववाचक संग्या बनती है कौन सी? मिठापा, मिठास, मिठाई या मिठास? क्या होगा आंसर? दी हो जाएगा मिठास. Next है कोई आया है वाक्य में कोई किस परकार का सर्वनाम है? प्रश्न वाचक, पुरुष वाचक, निश्चे वाचक या निश्चे वाचक? क्यों हो जाएगा इसका? दी हो जाएगा निश्चे वाचक. नेक्स्ट है निम्न में से तत्पुरु समास कौन सा है प्रति दिन कौना कौना पत्परस्ट मार पीट क्या होगा तत्पुरु स्पत्परस्ट यानि पत्प से ब्रस्ट नेक्स्ट है प्रातना पत्पर के समापन पर क्या लिखा जाता है भवदी है, स्निहा, कांची, आपका विश्वास पात्र या शुपचिन तक प्रातना पत्र दिया हुआ है याद रखना क्या हो जाएगा ये विश्वास पात्र इसने कांशी शुपचिंतर यह तो जो हम किसी रिलेटिव को लिखेंगे तब इस तरह के लेख सकते हैं यानि कि इंफॉर्मल ठीक है यहाँ पर फॉर्मल में हम लिखेंगे भवतिय जो हम किसी से प्रात्ना कर रहे हैं नेक्स्ट है भक्ति कालिन संथ परंपरा के प्रसिद्ध कवीर कौन थे जैशंकर पर्शाद मेरा बिहारी या कबीर क्यों हो जाएगा डि कबीर हो जाएगा चीक है नेक्स्ट है पावक और अगनी शब्दों के मद्धे क्या संबन्ध है अवनामी समनामी परेयावाची या बिलोम क्या हो जाएंगे ये दोनों एक दूसरे के परेयावाची है ठीक है ओप्शन सी नेक्स्ट है शोक किस रसका स्थाई भाव है रोद्र, वादसले, करोण या वीर क्या हो जाएगा सी हो जाएगा करोण नेक्स्ट है वे विद्ध्यार्थी नहीं आया वाके में वे कौन सा विशीशन है सार्वनामेक, परिमान बोदग, गुणवाचक या संख्यावाचक ये हो जाएगा सार्वनामेक ठीक है नेक्स्ट है अग्ये का विप्रीत आर्थक बताईए विक्ये, अनग्ये, सरवग्ये या सद्ध्रग्ये क्या हो जाएगा इसका विप्रीत आर्थक विध्या है ठीक है, ओप्शन ए नेक्स्ट है बही रंग का बलॉम्शत क्या होगा सो रंग, भहू रंग, सब रंग या अंतर रंग डी हो जाएगा अंतर रंग नेक्स्ट है निमलिकित वाक्यों में एक में अपदान कारक के विबक्ती चिन्न का प्रियोग हुआ है ए है मेज पर रखा हुआ गिलास का पानी बहुत छीतल था दूसरा है दुद्वा पार्क में बहुत से दर्शनिय जीव निवास करते हैं तीसरा है पैरों से चलना यात्रा समुदाय से चलना समाज ततर देश और काल से चलना इतियास कहलाता है फोर्थ है आकाश से ग्री एक बूंद कहीं मोती कहीं विश्टो कहीं कीचड़ बनी क्या हो जाएगा देखें यहाँ पर ऑप्शन डी होगा क्योंकि यहाँ पर अपदान की बात करा है और अपदान में क्या आता है हमारा से आता है और से अलग होने के लिए तो आकाश से ग्री एक बूंद आकाश से अलग हो रही हो ठीक है से ओप्शन डी यहां पर करेक्ट है नेक्स्ट इस फूर्ति का तद्वब बताना है सूफित सौफिती फूर्ति है स्फिति क्या जाएगा सी आ जाएगा फूर्ति नेक्स्ट देखिए तुरंग शब्द का प्रियाबाची आपको बताना है शशह, वाजी, कुरंग या शार्दूल क्या हो जाएगा बी हो जाएगा वाजी नेक्स्ट है निम्नांकित शब्दों में एक स्त्रीलिंग शब्द है रसा, सूथ, धागा, डूर क्या हो जाएगा स्त्रीलिंग, डूर नेक्स्ट है निम्नांकित वाक्यों में एक में सकर्मक क्रिया का प्रियोग हुआ है वो आपको बतानिया कौन है लड़की सिल रही है, राम सो रहा है, मैं चला, वह नहता है, बताईए क्या हो जाएगा सकर्मक, वह सो रहा है, ठीक है हिंदी दिवस मनाने की तिथी बताईए, 14 सितंबर, 26 जन्वरी, 14 अगस्ट या 14 नवंबर ये हो जाएगा 14 सितंबर नेक्स्ट है जैसा करोगे वैसा भरोगे मैं कौन सा सर्वनाम है, पुरुषवाचक सर्वनाम, निजवाचक सर्वनाम, प्रश्णवाचक सर्वनाम या संबंद वाचक सर्वनाम क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा संबंद वाचक सर्वनाम संबन्थ है ना तोनों का एक दूसरी से नेकस्ट है छा के बारे में सही नहीं है क्या सही नहीं है तालब विधनी है कंठ है महाप्राण है या अगोश धनी है बताइए क्या हो जाएगा B हो जाएगा कंठ है छा कंट से बोलते हैं ठीक है भवानी को पोल लिंग बताएं भवदेव भवन देव और भव डी हो जाएगा यहां पर भव नेक्स्ट है उत्पत्ती की दरश्टी से हिंदी शब्द समू को कितने बर्गों में बाटा जाता है पांच तीन चार दो क्या हो जाएगा ओप्शन ए पांच नेक्स्ट है जो कठनाई से प्राप्त किया जा सके शब्द समू के लिए एक शब्द बताएं दुर्बोध, दुरगम, दुरलव या दुसाद्द सी हो जाएगा दुर्डव नेक्स्ट है बेशब्द जो बिविन, पदों, वाक्यों, अथवा, वाक्य खंडों को जोडते हैं कहलाते हैं क्या सर्वनाम, विस्मियादी बोधक, समुच्चे बोधक या सम्मंद बोधक सी होगा यहाँ पे समुच्चे बोधक किस वर्ग के वेंजन, अंधस्त वेंजन कहलाते हैं चावर्ग, टावर्ग, कावर्ग या यावर्ग क्या हो जाएगा डी यावर्ग नेक्स्ट है निम्नांकित में से कौन सा स्रब्द भावाचक संग्या नहीं है अस्तित्व, ठकावट, वेईमान या हर्याले क्या हो जाएगा सी, बेईमान नेक्स्ट है निम्नांकित में से कौन सा खर्ण शब्द भुणवाचक विशेशन नहीं है बहुत नरम, इमानदार या सुगन्देत देखे बहुत को छोड़के बाकी सब में गुण बता रहा है कि नरम है इमानदार या सुगन्देत बहुत क्या है एक संख्या हो गई ठीक है अनिश्चेवाचक संख्या हम कह नहीं सकते कितनी संख्या बट संख्या है यह नेक्स्ट है निमनांकित में से कौन सा शब्द अगनी शब्द का प्रयाय नहीं है पावक, अनल, अमी या वही देखे अमी नहीं है ओप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा डी हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट है सूत शब्द का तत्सम शब्द क्या होगा पीटना, धागा, सूत्र या नीच सूत का हो जाएगा सूत्र नेक्स्ट है अध्यात में एक शब्द का विलोम क्या होगा आत्मा से परे अध्यात्मिक आत्मिक या बहुतिक हो जाएगा ठीकि नेक्स्ट आईए अब यहाँ पर आपको रिक्तिस्थान की पूर्ट्री करनी है कभी भी अपने मित्र की उन्नती पर डैश ना करो क्या वेराग्य अहिंका द्वेश या यूट्शा क्या नहीं करना चाहिए हमें यूट्शा यानि की जैलस्थ नहीं होना चाहिए नेक्स्ट है कौन्शा शब्द शुद्ध रूप है उज्जवल या फे ये इस तरह से उज्जवल कौनसा हम सही बोलेंगे ए हो जाएगा उज्जुवल ठीक है नेक्स्ट है जब मीरा पढ़ती है तो मोहन सोता है रचना के आदार पर वाक्य का प्रकार बताई है मिश्र अग्यावाचक सरल या संयुक्त क्या हो जाएगा ए मिश्र वाक्य नेक्स्ट है सांच होते ही पक्षी अपने अपने नीर को लोट जाते हैं वाक्य में रेखांकित शब्द के स्थान पर सही शब्द का प्रयोग कीजिये जगा ब्रक्ष नीड या फिर स्थान बताई है क्या हो जाएगा इसका सी हो जाएगा नीड ठीक है नेक्स्ट है निम्नांकित में से कौन सा शब्द अशुद्ध है विशिस्ट, कृतग्य, प्रतिग्या या शुश्क यह हो जाएगा विशिस्ट नेक्स्ट है दुरुप्योग शब्द में किस उपसर्प का वियोग है दुरू, दुरू, दुर्र या दू क्या हो जाएगा दुरुप्योग अपया धर्मावलंबी शब्द किस प्रकार निर्मे तुवा बता हुए दहर्म धन लंबी धर्मावफव धन अवधन लंबी धर्मधन अबलम धन या फिल धर्मा प्लेस प्लेस्ट बलंबी बताईए कौन सा सही है सी यहां पर सही हो जाएगा धर्म धन अबलंब धन इ ठीक है नेक्स्ट है आन प्रत्ते से बनने वाला शब्द कौन सा है लगान आनन आनबान या फिर आनन्द क्या हो जाएगा ए लगान ठीक है जिसकी लाठी उसकी बहस मैं लाठी और बहस संग्यां है शेज दोनों शब्द क्या है कृया विशेशन अर शर्वनाम या विशेशन क्या हो जाएगा सर्वनाम सी नेक्स्ट है लाल से निर्मित होता है लाली तो काला से क्या होगा काले मा कलूटा काली या काला पन बताईए सेम है लाल से लाली बनाए तो काला से काली बनेगा ठीक है तो यहां पर कौन से हो जाएगा हमारा option हो जाएगा यहां पर हमारा c ठीक है रोना का सकर्म क्या होगा रूलाना कोई नहीं रोता या रूला ए हो जाएगा रूलाना next है आवाज उठाना मुहावरे का सहयत क्या है क्रोथ करना चीकना जोर से बोलना या ब्रोथ करना बी हो जाएगा यहां पर हमारा प्रोथ करना next है शडानन शब्द का संदी विछ्चेद क्या होगा शडधन आनन शडाधन नन शटधन आनन या शटधन आनन क्या हो जाएगा c हो जाएगा शटधन आनन नेक्स्ट है गाकर, खाकर क्रियाओं को क्या खेते हैं पूर्फकालिक क्रिया, अकर्मक क्रिया, सहायक क्रिया या सकर्मक क्रिया गाकर, खाकर क्रियाओं को हम बोलेंगे पूर्फकालिक, ऑप्शन ए नेक्स्ट है एक वाग के अशुद्य वो बताना है मैं उसके अंग अंग सजाए गए येस सब आपकी क्रपा है उसने मुझे दिल्ली दिखाई वह बुद्धिमती इस्त्री है बताईए क्या हो जाएगा है कि यहां पर ऑप्शन हो जाएगा यह उसके अंग अंग सजाएगा यह गलत है इंगे वी टेंटेंस एक्जाम के 2019 के पीपर की स्टार्ट करतें वीडियो को आपको पसंद आती है तो लाइक कीजिए फ्रेंड्स के शेर कीजिए और किसी भी तरह की कोई भी प्रसारण या प्रतिरक्षण क्या हो जाएगा ओप्शन भी हो जाएगा यहां पर जाग्रत चीक है नेक्स्ट बताईए गत रविवार को वे मुंबई जाएगा आने वाले रविवार को वे मुंबई जाएगा आगामी रविवार को वे मुंबई जाएगा या पूरवार्थ रविवार को वे मुंबई जाएगा कौन सा साई है देखिए इहाँ पर सी सही हो जाएगा आगामी या ने आने वाले ठीक है आगामी रविवारकोवे मुम्बई जाएगा next है आपकी शंकाओं का निराकरण हो जाना चाहिए आपकी शंकाओं का समाधान हो जाना चाहिए आपकी संकाओं का सम्मान हो जाना चाहिए या फिर आपकी शंकाओं का वर्दान हो जाना चाहिए क्या होगा बहुती सिंपल है बहुत ही अलग अलग दियें तो इसलिए आप बता सकते है B हो जाएगा क्योंकि शंका या परिशानी होते तो उनका समाधा नहीं होता इसलिए आपके शंकाओं को समाधान हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल राइट है नेक्स्ट है यहाँ पर आपको वाक्यानशुक लिए एक शब्द चुणना है दिशा ही जिनके वस्त्र है विशंबर, दिकपाल, पैगंबर या फिर दिगंबर बताईए क्या होगा D हो जाएगा उन्हें वो दिगंबर कहलाते है नेक्स्ट है युद्ध की इक्षा रखने वाला मुमोक्ष, बहु, बहुशूत, युजुट्स या फिर मौक्तिक क्या हो जाएगा C, युजुट्स ठीक है नेक्स्ट है आमलक का तद्भव शब्द है आदर्शिका, आम्र, आपा के आमला क्या हो जाएगा 57 का B, आमला नेक्स्ट है तेंगा का तद्भव शब्द आपको बताना है बताए त्रण, तिक्त, तामरे, तोरेत देखें आपे ए राइट आंसर होगा त्रण नेक्स्ट है विशेशन की विशेश्टा बताने वाले शब्द क्या कहलाते है क्रिया, प्रविशेशन, विशेश्य या फिर सर्वनाम देखें विशेशन की जो विशेश्टा बताए उसे कहेंगे प्रविशेशन ठीक है नेक्स्ट है परिश्रमी शब्द में कौन कौन से विशेशन का वोध होता है संख्यावाचक, परिमाणजावाचक, परिमाणवाचक या फिर गुणवाचक परिश्रमी क्या है उसके लिए उसका गुण है ठीक है तो option D यहां पर correct है नेक्स्ट है मंदिर का परियावाची है देवग्रह, परमधाम, निर्वाण या परमपद क्या हो जाएगा? A, देवग्रह नेक्स्ट है त्रश्णा का परियावाची है मकरंद, सहेचर, रसिका या लिपस त्रश्णा का हो जाएगा लिपसा नेक्स्ट है राजपुत्र में कौन सा समास है? बहुब्रही, द्रिगू, ततपुरुष या पर कर्मधार है C हो जाएगा यहाँ पर ततपुरुष नेक्स्ट देखिए, सचिदानन शब्द में आपको संधी विचियत बताना है क्या हो गए इसका? यह हो जाएगा सत, धन, चित, धन, आनन्द नेक्स्ट है जो गुपसा किस रस का स्थाई बहु है? C हो जाएगा बिवथ नेक्स्ट है सूरज को दीपक दिखाना का क्या अड़्थ है? रोशनी में अंदकार होना, किसी व्यक्ति की तुछ प्रशंसा करना, प्रभावस्थापित करना या सम्मान भढ़ाना B हो जाएगा किसी व्यक्ति की तुछ प्रशंसा करना है, ठीक है? नेक्स्ट है निम्लिकित में से कौन सी द्रविड परिवार की भाशा है? उड़िया, बांगला, असमिया या कंड़ D हो जाएगा यहाँ पर कंड़ नेक्स्ट है अब यहाँ पर आपको शुद्वर्तिनियां बताने हैं भॉगॉलिक, भॉगॉलिक, भॉगॉलिक या फिर भॉगॉलिक क्या हो जाएगा? A हो जाएगा, भॉगॉलिक नेक्स्ट है 69 प्रफूलित प्रफूलीत प्रफूलित या फिर प्रफूलत सी यहाँ पर हो जाएगा प्रफूलित ठीक है नेक्स्ट आते हैं अब यहाँ पर आपको बताना है विकल्प का स्थाई चेन करना है स्वाब लंबन मनुश्य को आत्म नेड़बर ही नहीं बनाता बलकि उसमें डैश भी जगाता है क्या विवेक, आत्मिश्वास, परिश्रम या आत्म बल भी हो जाएगा आत्मिश्वास नेक्स्ट है बीड़ा उठाना क्या उता है ड्रण संकल्प करना, भार उठाना, मेनत करना या गठोर परिश्रम नेक्स्ट है मनोच का PCS में चैन हो गया, समझो उसने गड़ जीत लिया, गड़ जीत चाना का क्यार थे इसका मतलब होता है कठिन कार्रे पूरा करना ठीक है नेक्स्ट है रड़ रड़ और ना मा को कौन से वेंजन कहते हैं सपर्स उच्छित अन्थस्थ वेंजन या अनुशाशिक मैंने इनके उपर डिटेल में नोट्स वाली वीडियो बना रखे तो देख लीजेगा उसमें ये वाला चैप्टर आपका पूरा अंपलीट है बी हो जाएगा ये हमारे अनुशाशिक वेंजन कहलाते हैं ठीक है नेक्स्ट आईए वह आयाओ में चला गये इस वाक्य में अव्यब क्या है सम्मन्द वोच्च, विस्में वोदक, समुच्चे वोदक या फिर आदार वोदक सी हो जाएगा ये समुच्चे वोदक है ठीक है अब आपको ये बताना है कि निमलिकित मेंसे कौन सा सब्द है जो कि कालवाचा क्रिया विशेशन है क्या हो जाएगा इसका सी हो जाएगा आज ठीक है नेक्स्ट है निमलिकित वाक्यों मेंसे शुद्वाक्यों को पहचानी है श्रीमती गांदी भारत की प्रधान मंतरी थी मेरे उपर करपा करें मेरे घर के सामने पाटशाला है वहां भाड़ी भीड थी बताईए क्या हो जाएगा इसका भी हो जाएगा मेरे उपर करपा करें नेक्स्ट अब आपको मिश्रुवाक्यों के देखने इसमें कौन सा है प्राता काल होने पर छड़िया चह चाने लगती है सुबह पहली बस पकड़कर शाम तक लोट आओ जो विध्यार्ती परिश्रुमें वे अबसे लोग सफल होगा या फिर राजकुमार ने भाई को मार डाला और स्वेम राजा बन गया बताईए मिश्र कौन सा है यह हो जाएगा सी जो परिश्रु विध्यार्ती परिश्रुमी है वे अबसे सफल होगा नेक्स्ट आएए निमलिकित में से कौन सा उपसर्ग रहित शग्द है संयोग विदेश अत्यदिक सुरेश डी हो जाएगा शुरेश ठीक है नेक्स्ट आएए गर्व शूनने सब्द में कौन सा समास है कर्म ततपुरुष करण ततपुरुष संप्रदान ततपुरुष या अपादान ततपुरुष क्या हो जाएगा गर्व शूनने करता ने कर्म को करण से क्या हो जाएगा बी नेक्स्ट है सबजबाग दिखाना का क्यारत है प्रवावित इस्थापित करना लालश देकर बहकाना बिवेक हो देना या फिर होशोड़ जाना इसका देखो राइट आंसर हो जाएगा बीव लालश देकर बहकाना नेक्स्ट है अब यहाँ पर आपको संधी विच्छेत बताना है साई अधी धन कांश अनुक धन दित प्राणा धन याम त्रपुर धन अरी बताईए क्या हो जाएगा त्रपुर धन अरी ठीक है अब अंचानन में कौन सा समास है तत्पुरुष बहुप्रही द्विगू या कर्मधार रहे बी है यहाँ पर बहुप्रही ठीक है तीन तेरे करने का क्या मतलब होता है प्रतकता की बात करना जैसे को तैसा गुसा करना या पूरी तरह फट जाना देखे तीन तेरे का मतलब है प्रतकता की बात करना ठीक है नेक्स्ट है हसुई के ब्याम है खुर्पे की का गीत शादी में गीत गाना, जश्न मनाना, असंगत बाते करना या निचलिस तरखी बाते करना सी हो जाएगा असंगत बाते करना नेक्स्ट पताना है देव्य अर्पन का संधि विच्छित क्या होगा देवधन अरपण, देवधन अरपण, देवधन अरपण या फिर देवधन अरपण, देवधन अरपण, देवधन अरपण, देवधन अरपण, देवधन अरपण हुआ है, क्योंकि E और A मिलके या बने हैं, चीक है, नेक्स्ट है, पुस्तक ये शब्द में प्रत्य बताना ह पुस्तक की है, यह की sound आ रही है न, क्या हो जाएगा? C हो जाएगा, E है Next है, सबतनतरता सबको प्यारी होती है वाके के रेखांकिश शब्द का संगयावेद बताना यानि कि सबतनतरता में कौन से संगयावेद है? जातिवाचक, भाहवाचक, गुडवाचक या फर इनमे Schutz significant कोई नहीं देखें यहां पर बात करें यहां पर सुतंतरता जो है वह एक भाहव है ठिक है तो यहां पर क्या हो जायेगा सुतंतरता सबको प्यारी होती है यह एक भाहवाचक संगया है ठिक है तो हो जाएगा नेक्स्ट है मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है उत्तम पुरुष, शमंत्य पुरुष अन्य पुरुष या फिर इन मैसे कोई भी नहीं बताईए मुझे मैं सर्वनाम आपको यहां पर बताना है क्या होगा मुझे का सर्वनाम इसका देखें, यहाँ पर right answer हो जाएगा A, जो की हो जाएगा, यहाँ पर उत्तम पुरुष्ट ठीक है, next question देखें विशेशन सब्द जिस संग्या यह सर्वनाम के विशेश्टा बताता हो से क्या कहते हैं, क्रिया विशेशन विशेश है, प्रविशेशन या फिर उपमान, बताईए इसका जो right answer होगा, वो होगा है हाँ पर हमारा option number भी विशेश है, next है मूल अकर्मक धातुआं के साथ प्रत्य जोड़कर बनाई गई, क्रिया धातुएं क्या कहलाते हैं सैक्तु धातु, दुईकर्मक, साधित या फिस समस्त C हो जाएगा साधित सकर्मक धातु next है प्रेमवाटिका, किसकी काव्वे करती है रस्खान, नरहरीदास, आलम या भारतिंदु हरिष्चन यह हो जाएगा रस्खान, ठीक है अब आपको बताना है जो अली शब्द है उसमें अली शब्द का अनिक आर्थी कौन सा नहीं होगा सकी, भ्रमर, रूपसी या बिच्छू क्या हो जाएगा रूपसी, चीक है नेक्स्ट देखिए त, थ, द, ध, और स, आदी का उच्चारण स्थान है तालव्वे, दंते, मूर्धन्य या दंतोष्थे क्या हो जाएगा, बी, दंते नेक्स्ट है, निम्नांकित में कौन सा शब्द पुरलिंग रूप में प्रियुक्त नहीं होता हाती, दही, नदी या पानी दिखिए, नदी इस त्रिलिंग में प्रियुक्त होता है, इसलिए C हो जाएगा सब्द प्लस रिशी इससे बनी संदी है दीर, गियन, व्येंजन या गुड़ क्या हो जाएगा, सब्द प्लस रिशी हो जाएगा हमारा गुड़ संदी नेक्स्ट है, बाढ़ पिरीटों की सहाय तक की संबन में पत्र लिखा जाता है लेखादिकारी महोदे को, जिलादिकारी महोदे कुलपती महोदे या अचार्य महोदे, बताईए देखिए, वहां की जिलादिकारी को लिखेंगे, ठीक है, उप्शन B ठेले पर हमाल लें, किसकी विदा की रचना है निबन, कहानी, उपन्यास, या तरवरतन्त क्या है ये, एक निबन्ध है नेक्स्ट है, इन मेंसे कौन सा कवी, अश्ट छाप का नहीं है सूर्दास, कुम्भन्दास, नंददास, या फिर रैदास क्या हो जाएगा, D, रैदास नेक्स्ट है, किस वाक्य में अपादान कारक है नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, निम्दास, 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 निम्द लिकित में अशुद्ध वर्तनी आपको बताने है आगन, मुश्किल, 25 या यूश्या क्या हो जाएगा यह हो जाएगा आहांगन ठीक है तो यह था हमारे 2019 का पेपर हिंदी का होप यहां पर आपको कॉश्चंस से पुरा आइडिया लग गया होगा कि किस तरह के कॉश्चंस पूछे जाते हैं बात करेंगे हिंदी में कौन-कौन से कॉश्चंस है जो कि आपके 2020 में पूछे गयते हैं जिससे कि आपकी इस साल की तियारी अच्छे से हो पाए इसका PDF आपको टेलिग्राम ग्रूप पर मिल जाएगा तो आप टेलिग्राम ग्रूप जोइन कर लीजिए माइकॉमर्स इन्फो के नाम से है और दूसर टेलिग्राम ग्रूप हमारा माइकॉमर्स इन्फो डिस्कॉशन के लिए है तो आप वो भी जोइन कर सकते हैं और अपनी query को वहां भी पूछ सकते हैं स्टार्ट करते हैं वीडियो को last तक देखेएगा तब भी आपको एक आइडिया लगेगा कि किस तरह से आपके exam में questions पूछे जाते हैं देखें यहां पर जो question पूछा गया था वो है इन मैंसे प्रत्वी का कौन सा शब्द है तद्व, विदेशस, तत्सम या फिर इन मैंसे कोई नहीं तो आपको बताना है प्रत्वी शब्द जो है वो कैसा शब्द है पताईए, आंसर बत करिए फिर मैं आपको इसके बार में और समझाऊंगे देखें तत्सम दो शब्द से मिलकर बनता है तत्ट प्लस सम और जिसका अर्थ होता है उसके समान अथा संस्क्रत के समान संस्क्रत में ऐसे शब्द है जो की जोंकित यों प्रोग में लिये जाते हैं उनको तत्सम सब्द कहते हैं तो आप यहां पर समझी गए होंगे जैसे अगनी को अगनी ही बोलते हैं वायू माता प्रकाश सूर्य प्रत्वियादी यह सब हमारे क्या है तत्सम शब्द हैं तो ऑप्शन सी यहां पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा इसका तद्वब रूप की अगर बात करें तो यह भी आप लिख सकते हैं इसका तद्वब रूप है प्रत्वी इसको इस तरह से लिखते हैं तद्वब वा है यह ठीक है प्रत्वी ओके नेक्स्ट है संप्रदान कारक का पड़सर्ग है अब संप्रदान कारक का चाहिए और आंसर करिए क्या होगा इसका देखिए आपको ये यादोना चाहिए करता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए यहाँ पर क्या पूछा है संप्रदान तो के लिए हो जाएगा अपदान से करण में भी से है अपदान में भी से है लेकिन अपदान में जो से होता है वो अलग होने के लिए होता है मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ अलग होने का मतलब है जैसे कि पेड से पत्ता गिरा वो से अलग हो गया बच्चे स्कूल से निकले यानि कि बच्चे स्कूल से अलग हो गया तो वहाँ पर आपादान कारक है ठीक है यहाँ पर संपरदान पूछा है तो इसके लिए आजाएगा कि option D हमारा right है नेक्स्ट है मैं चित्र बना रहा हूँ वाक्य में काल कौन सा है बताए भविश्य है बूत है अनिश्चित है या फिर बरतमान है देखिए यहाँ पर चित्र बना रहा हूँ है यानि कि वो कार्य भी चल रहा है वो भी कार्य समाप्त नहीं हुआ है ठीक है स्टार्ट तो हो चुका है और चल भी रहा है लेकिन अभी खतम नहीं हुआ है तो यहाँ पर है वरतमान कार्य ओप्शन D यहाँ पर हमारा right answer है नेक्स्ट कोशन देखिए आलू किस भाशा का शब्द है पुर्तगाली चीनी अर्वी या फिर अंग्रेजी यह पुर्तगाली शब्द बहुत पूछे जाते हैं तो मैं आपको कुछ अभी important बताऊंगी उनको note कर लीजेगा हो सकता है एक्जाम में और उनी में से पूछ ले जाएं देखिए यहाँ पर बात करें आलू किस भाशा का शब्द है तो यह आलू एक पुर्तगाली शब्द है option a यहाँ पे हमारा right है इसमें कुछ और शब्द भी है वो भी note कर लीजे जैसे कि allpin, almari, ispat, godam, pistol, pistol बहुत बार पूछा जाता है तंबाकू, काजू, संत्रा और mystery यह सब हमारे पुर्तगाली शब्दे और लॉट फिर के यह पूछ लिए जाते हैं जिसमें pistol तो बहुत बार पूछा गया है तो यह सब note कर लीजेगा अपने exam में और जब भी revision करें इनका revision करें जिससे कि आपको याद हो जाए नेक्स्ट है शावर का उच्चारण इस्थान है दात, मूर्धा, तालू या फिर कंट बताइए ये भी मैं आपको theory classes में समझा चुकी हूँ पूरा देखी जो हमारा कठोड तालू होता है उसके मद्धे का भाग हमारा मूर्धा क्यलाता है जब हमारी जो जीब है वो उल्टी हुई नौक पर निचला भाग मूर्धा से स्पर्ष करता है तब ऐसे इस्तिती में मूर्धन्य व्यंजन हमाई निकलते हैं जैसे कि टा, ठा, ढ, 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 श, ये सब क्या है हमारे मूर्धन्य है तो यहाँ पर शा का जो चारण है वो जिहा मूर्धा को स्पर्ष करते हुए निकला है इसलिए यहाँ पर option क्या होगा मूर्धा हमारा right answer हो जाएगा okay next है निमलेखित में से कौन सा गूलर का fool होना मोहावरे का सही अर्थ है अतिप्रसन होना fool की तरह खिलना दुरलब वस्तू सुगंदित होना बताईए देखिए गूलर का fool होने का मतलब यहाँ पर यह होता है कि कोई भी दुरलब बस्तू है उसका मिल जाना जैसे कि आप यह भी समझ सकते हैं आज के समय में लक्षमर जैसे भाई का मिलना वो भी एक गूलर के fool के समान है तो यहाँ पर दुरलब बस्तू इसका right answer हो जाएगा option C ठीके नेक्स्ट देखिए सुत्व शब्द को स्त्रिवाचक बनाने के लिए किस प्रत्य का प्रयोग किया जाएगा तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं पहले सुत्व का आप प्रया वोश्वारी विलॉम शब्द देखिए क्या होगा या स्त्रिवाचक देखिए यहाँ पर इसका जो right answer होगा वो होगा D क्योंकि सुत्व का स्त्रिवाचक होता है सुता ठीक है और सुत्व आ की अवाज आ रही है तो D ही होगा ठीक है नेक्स्ट है पैरों से लेकर सिर्टक का एक सब्द क्या होगा आध्योपांथ आपादमस्तक नतमस्तक या फिर इनमेंसे कोई नहीं बताइए पैरों से लेकर सिर्टक की बात कर रहे हैं देखिए यहाँ पर जो इसका राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन B आपादमस्तक आधोपांथ और नतमस्तक का मतलब होता है आधी से लेके अंतितक और नतमस्तक का मतलब होता है किसी के सम्मान में हम सिर्ट जुकाते हैं तो उसे बोलते हैं नतमस्तक ठीक है तो यहाँ पर option B आपादमस तक हमारा right answer हो जाएगा next है काववे में भाव तथा कला के सौंदरे को बढ़ाने वाले कारक कहलाते हैं रस, छंद, चौपाई या फिर अलंकार बताएए देखी काववे में किसी भी भाव या कला के सौंदरे को जब भी कोई बढ़ाता है तो उसको हम बोलते हैं अलंकार जैसे कि अनुप्रास हो गया या मक हो गया शलेश हो गया ये सब कैसे हमारे अनुप्रास वो शौरी सब्दालंकार है यानि कि अलंकार भी दो तरह के होते हैं तो यह है हमारे शब्द अलंकार दूसरा होता है अर्था अलंकार जैसे कि उपमा हो गया, रूपक हो गया, और प्रेक्षा हो गया यह अर्थ अलग निकालते हैं और अनुप्रास यमकोशलेश में क्या होता है जिनका अलग-अलग मीनिंग होता है तो यहाँ पर option D अलंकार हमारा right answer हो जाएगा next है हिंदी की सर्फ्रेस्ट हास से व्यंग निवंदकार है हरी शंकर परसाई, जै शंकर परसाद आचारे राम परशाद शोकल या फिर महावीर परसाद दुएदी बताईए देखे हिंदी की सर्फ्रेस्ट हास से व्यंग निवंदकार के बात करें तो वो है हरी शंकर परसाई तो नोट कर लीजे और यहाँ पर देखे इनके कुछ व्यंग निवंद है उनको भी नोट कर लीजे हो सकता है इस वार एक्जाम में वो पूछ ले जाएं क्योंकि हर वार एक्जाम में इसी तरह का पैटर्ण चलता है जो options होते हैं previous paper के वो इस वार के question बना दिये जाते हैं तो नोट कर लिजे बेइमान की परत, प्रेमचंद के फटे जूते, वैशड़फ की फिसलन, पगटंडियों का जमाना, सदाचार का तावीज, विकलांग श्रद्धा का दौर, ये सब इनके दौर लिखे गए निवन्द हैं ठीक है नेक्स्ट है, शडानन सब्द के सही संधी विच्छेत पर सही निशान लगाई, अब देखिए यहाँ पर एनोंने question पूछ लिया, पिछली बार क्या किया था, इसकी संधी पूछ लेती कि इसमें कौन सी संधी है ठीक है, तो खुमा फिराके question पूछ ले जाते हैं, तो आपको हर question पर उनके options पर ध्यान देना है बताइए क्या होगा इसका answer देखिए इसका जो answer होगा, वो होगा option D, शट प्लस आनन, यानि कि शट धन आनन, ठीक है नेक्स्ट है चक्रधर, ये क्या है, रूण है, योगिक है, योगरूण है, या फिर विदेशी है देखिए, जब हम चक्रधर की यहां पर बात कर रहे हैं, तो पहले आप इनके meaning समझ लिजेए, कि योगिक, रूण ये क्या होते है देखिए, वे शब्द जो योगिक होते हैं, परन्तु उनका अर्थ विशेश होता है, तो योगरूण कहलाते है ये सामान ने था, अर्थ को प्रकट ना करके, किसी विशेश अर्थ को प्रकट करते हैं, इसलिए ने योगरूण कहते हैं, जैसे कि चक्रधर है चक्रदर का मतलब क्या है, चक्र प्लस धन, यानि कि जिसने चक्र को धरण गिया है, अर्थात भवान विश्नू, अलग मिनिंग निकला, तो यहाँ पर योगरून है, यानि कि जो इनमें शब्द है, उन शब्द का कोई तीसरा मिनिंग निकलेगा, वो हमारा कहलाता है योगर तो आप्शन से यहां पर राइट है I hope यहां तक आपको सारे कॉशन क्लियर हो रहे हैं वीडियो पसंदार यह तो लाइक कीजिए अपने फ्रेंड्स के अश्राथ भी शियर कीजिए जिससे कि उनको भी इसका वेनिफिट मिले ठीक है नेक्स्ट है निमलिकित मेर से अनिश्यवाचक सर्वनाम क्या है कुछ कौन यह है या फिर क्या बताएए देखें यहाँ पर अनिश्चे वाचक सर्वनाम की बात करें तो यह है कुछ क्योंकि कुछ में हमें अभी पता नहीं है क्या हमने कहा कुछ ठीक है जबकि कौन यह है क्या इसमें निश्चे वाचक सर्वनाम है इसमें पता है हमें क्या चीज है ठीक है तो ऑप्शन यहाँ पर हमारा right है next question है संबंद वोधक अव्य किसके साथ प्रयोक्त होते हैं संग्या अथवा सर्वनाम के विशेशन के क्रिया के या फिर काल के बताईए देखिए right answer is का a संग्या अथवा सर्वनाम के ठीक है next है स्थाई भाव को जगाने और उदिप्त करने वाला कारक कौन सा है आलमबन ऊदिपन विभाव या फिर अनुभाव देखिए यहां पर स्थाई भाव को जगाने और दीप्त करने वाले कारक के बाएर में बात कर रहे है तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा बिभाव ठीक है बिभाव दो प्रकार के होते हैं ये भी नोट कर लीजिए आलंपन बिभाव और उद्धीपन बिभाव ठीक है नेक्स्ट है जब मैंने आपको इम्पोर्टेंट कुछ पंक्तियां बताई थी तो वहाँ मैंने ये आपको बताया था ये एक्जाम में बहुत पूछी जाती है जिव जो निहारे, नेरे है, नैनाही तियों-तियों खरी निक्रे सानिकाई, पंक्ती में कौन सा लंकार है, उपमा, रूपक, अनुप्रास याफे पुनरुकती देखिए आप नोट कर लीजे जब भी किसी भी लाइन में जियों जियों त्यों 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 इस तरह के वर्ड आते हैं तो वहाँ पर पुन्रुक्ती लंगार होता है तो option D हहाँ पर हमारा right answer है next है इन में से कौन सा शब्द हमारा शुद्ध है उज्जुवल, दीपक, मूर्ती या इन में से कोई नहीं बताईए क्या होगा answer देखिए right answer है इसका D, इन में से कोई नहीं देखिए उज्जुवल कैसे लिखा जाता है नोट कर लीजिए यह बहुत बार पूछा जाता है उज्जुवल यानि कि दौनों जा आदे होंगे दीपक, बड़ी की मात्रा होगी यह इस तरह लिखे जाते हैं तो कोई भी शब्द यहाँ पर शुद्ध नहीं है नेक्स्ट है निम्नांकित एक शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है अतिक्रमन, प्रतिछन, सुग्म, तर्शन बताईए किसमें उपसर्ग नहीं लगा है देखी यहाँ पर बात करें तो देखी अतिक्रमन अति यहाँ पर उपसर्ग है प्रतिछन, प्रति है उपसर्ग, सुग्म, यहाँ पर है लेकिन दर्शन में नहीं है दर्शन किससे बना है? द्रश्ट तो यहाँ पर उपसर्ग हमारा राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है द्रश्ट से काबवे के अंतरगात आते हैं नाटक और प्रहसन, नाटक और कहानी, नाटक और व्यंग, प्रहसन और कहानी बताईए क्या होगा आंसर देखिए, यहाँ पर अगर हम बात करें तो आप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा नाटक और प्रहसन, ठीक है? नेक्स्ट देखिए यह चिन क्या है? लाघब चिन है? पुनरुक्ती बोच चिन है? आदेश चिन है? या फिर हनस्पाद है? बताईए ध्यान से देखिए इस चिन को आपने ऐसा चिन यह देखा होगा, इसका क्या मतलब होता है? देखिए, इस तरह यह चिन तब लिखे जाते हैं, जब ऊपर कोई चीज हमने ऐसी लिखी होती है, जिसको नीचे भी सेम वैसा ही लिखना है, लेकिन हम वो लिखना नहीं चाते हैं जैसे कि मैंने लिखा, मैंने लिखा बार, अब मुझे नीचे भी बार लिखना है, तो मैंने ऐसे कर दिया, फिर मैंने लिखा हर, फिर मैंने को नीचे भी यहाँ पर हर लिखना है, तो मैंने ऐसे कर दिया, तो यानि कि कोई भी शब्जा हमें द्वारा लिखना है, लेकिन स नेक्स्ट है प्रकर्ति के सुकुमार कभी कहे जाते हैं जब मैंने आपको इंपोर्टेंट ये इस तरह के रचना और इनके नाम बतायते कि इनको क्या-क्या कहा जाता है तो वहाँ पर ये भी कराया था तो वो वीडियो भी जरूर देख लीजेगा बहुत ही इंपोर्टेंट है सूरकांतर पाठी निराला सुमित्र नंदन पंद जैसंकर प्रशाद या फिर कभीर बताये क्या होगा देखिए च्छायावादी युक के महाण कभी थे सुमित्र नंदन पंद उनको प्रकर्ति का सुकुमार कभी कहा जाता है पंत जी ने प्रकर्ति के माध्यम से प्रतेक भाव को बड़ी ही सुन्दर तरीके से सब्दों के साथ उके रहा था इसलिए इन्हें प्रकर्ती के सुकुमार कभी भी कहा जाता है क्योंकि इन्होंने प्रकर्ती के लिए बहुत सारे ऐसे चीजे थी प्रकर्ती को लेकि इन्होंने बहुत सारे लेख लिखे थे इसलिए इनका नाम ये प्रकर्ती के सुकुमार कभी रखा गया तो option यहाँ पर B right answer हो जाएगा next है स्वाविमान स्वाधिन्ता का प्रतीक है चुहा, स्वान, कबूतर या फिर सिंग देखें यहाँ पर जो right answer होगा वो होगा D स्वाविमान स्वाधिन्ता का प्रतीक है option D ठीक है next question है अली शब्द के दो अर्थ है बताए क्या भोरा सकी घाट घर जल पाने पिता भाई बताए क्या होगा देखे right answer होगा option A बहुरा और सकी अली को बहुरा भी कहा जाता है और अली को सकी भी कहा जाता है ठीके, next और भी बहुत बोलती है VAKY में kriya vision है वह बहुत बोलती या फिर है kriya vision यानि कि kriya की विशेशता बताए वो शबद अपको बताना है क्या होगा तो पहले आप यह देख लीजे कि इसमें kriya क्या है और उसकी विशेशता क्या बता रहा है बताए ंसर जो बोलती है उसकी विशेष्टा है बहुत क्या करती है वो बहुत बोलती है तो यहां पर option B बहुत right answer हो जाएगा next है उच्वल देखिए अगर आपके time भी इस तरह के questions आते हैं तो अगर किसी भी question में आपको carry लगती है तो उसको please छोड़ दीजिए क्योंकि कई वार क्या हो दीर्ग, योग, वेंजन या फिर विसर्ग बताईए देखिए उज्वल में बात करें तो यहां पर हैं हमारी वेंजन संधी इनके कुछ और शब्त हैं जो कि पूछे जाते हैं एक्जाम में बहुत नोट कर लीजे जैसे कि सज्जन, विपजाल, सज्जाती यह एक्जाम में बहुत पूछे जाते हैं तो यहां पर option 3 right answer हो जाएगा नेक्स्ट है चायवादी UK प्रवर्तक है अभी-अभी मैंने आपको समझाया था जैशंकर प्रशाद है, श्रीधर पाठक है, समित्रा नंदन पंत है या फिर रामचंदर शुकले देखे चायवादी UK के प्रवर्तक माने जाते हैं जैशंकर प्रशाद इनकी प्रथम रचना थी जर्ना जोकी 1918 में आई थी तब ही से कहा जाता है कि चायवादी UK का प्रारंभ हो गया था ठीक है तो option A यहां पर हमारा जैशंकर प्रशाद राइचांसर है नेक्स्ट है पावक शब्द उधारण है दीर्ग स्वर्संदी का गुर्स्वर्संदी का ब्रधी स्वर्संदी का या फिर आयादी स्वर्संदी का देखी पावक की बात करें तो यहां पर option D राइट आंसर हो जाएगा अयादी स्वर्संदी इसके कुछ और भी मीनिंग है जो कि एक्जाम में पूछे जाते हैं जैसे कि नयन ने धन अयन नई प्लस अक नायक बनता है पव धन अन पवन बनता है पव धन अक पावक बनता है ठीक है तो नयन हो गया नायक हो गया पवन हो गया पावक हो गया यह एक्जाम में घुमा फिरा के बहुत पूछ ले जाते हैं तो option D यहाँ पे हमारा आयादी संदी राइट आंसर है नेक्स्ट है सामानने ताहा काववे के कुल कितने भेद बताए गए हैं एक दो तीन या फेच चार बताईए क्या होगा देखिए इसका जो राइट आंसर है वो है यहाँ पे option नमर B जो की है दो अब वो दो कौन-कौनसे हैं यह भी नोड कर लीजिए दरश्य काववे और श्रव्य काववे कौनसर दरश्य काववे और श्रव्य काववे ठीक है नेक्स्ट है प्रसारन का विलोम शब्द है प्रतिपादन, आरेक्षण, अंकुचन, आकुंचन या फिर सदर्शन देखिए इनका मीनिंग भी देख लीजिए प्रसारण का अर्थ होता है फैलाना तो यानि कि हमें ऐसा सब्द देखना है जिसका अर्थ हो सिकुड़ना तो आकुंचन का मतलब होता है सिकुड़ना तो ओप्शन C यहाँ पर हमारा राइट आंसर हो जाएगा लोक संस्कृती का जन्म हुआ शहरों में, गाओं में, कस्बों में या फिर विद्ध्याल्यों में बताए क्या होगा देखिए लोक संस्कृती का जन्म हुआ था गाओं में तो ओप्शन B यहाँ पर राइट है नेक्स्ट है कृपान शब्ध है आगत देशस तद्वव या फित तद्सम दीए कृपान जो है वो तद्सम शब्ध है इसका तद्वव रूप कटार होता है तो इसके साबसे यहाँ पर जो हमारा option होगा वो D यहाँ पर right answer हो जाएगा तद सम्शब्ध ठीक है Next है बुद्धी ब्रहमित होना किस मुहावरे का सही अर्थ है चक्कर में पाढ़ना, अकलव पत्थर पाढ़ना, धोखा खाना या फिर उल्लू बनाना देखिए बुद्धी ब्रहमित होने का मतलब होता है चक्कर में पाढ़ना जैसे मेरे मित्र ने एक ऐसे प्रश्न पूछा कि मैं चक्कर में पढ़ गया परन्तु उसका जवाब मुझे सूजा ही नहीं, ठीक है तो यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन ए चक्कर में पाढ़ना अब देखिए यहाँ पर मुहावरे हैं, बहुत जल्दी जल्दी आंसर करिएगा सिर्प से बोज उतारना, भार टालना, बक्सा रखना, जमीन पर कुछ पटकना या बात पक्की होना, बताएए देखिए, सिर्प से बोज उतारने का मतलब होता है, अपने इसे भार टालना, याने कि जो भी आप पर भार था, वो आपने टाल दिया, जैसे कि मेरे उपर कर्च का भार था, उसने माफ कर दिया, तो मेरे उपर से सारा बोज उतार गया तो ऑप्शन ए राइट है, नेक्स्ट है, निमलिकित में रूण शब्द कौन सा है, वाचनाल ले, समतल, वित्याल ले या फिर पशू, तो देखिए, यहाँ पर जो ऑप्शन होगा, डी वो राइट आंसर हो जाएगा, पशू, ठीके? नेक्स्ट है, महोटसब में संदी है, गुर संदी, विसर्क संदी, अयादी संदी या फिर व्येंजन संदी देखिए, महोटसब की बात करें, तो यहाँ पर गुर संदी स्कराइट आंसर हो जाएगा तो यहाँ गुर संदी है, नेक्स्ट है, अमबर का बिलॉम क्या है, अवनी, आकाश, अभिन, या फिर प्रच्छिप्तु देखिए, अमबर की बात करें, तो इसका व्लॉम हो जाएगा, अवनी, आप्शन, यहाँ पर राइट आंसर है लेकिन यहाँ पर अवनी गलत तरीके से लिखा हुआ है, अवनी हमारा इस तरीके से लिखा होता है, ठीक है नेक्स्ट है, मुझे कैशा सब्द है, मध्यम पुरुष, अन्य पुरुष, उत्तम पुरुष या फिर प्रथम पुरुष देखिए कभी भी कोई भी लेखा किया वक्ता अपने लिए कोई भी शब्द प्रियुक्त करता है तो उसे उत्तम पुरुष कहते हैं मुझे, मैं, हम, हम, साजरे क्या हैं ये उत्तम पुरुष हैं तो option C आपे हमारा right answer हो जाएगा next देखिए अगर हम इसका बिग्रे करें तो ये होगा बाहरी मुख वाला या सबसे घुलने मिलने वाला जिसका पूरुष पद अव्य तथा प्रधान होता है वो अव्य भाय समास हमारे कहलाते हैं तो option A ये हमारा right है next question है सूर्दास की साइतिक भाशा है क्या ब्रजभाशा, अब्धी, भोजपरी या फिर मैतली देखी right answer होगा सूर्दास जो है वो ब्रजभाशा के कभी है और ये भक्तिकालिन क्रिश्न काभवे के स्रिष्ट कभी माने जाते हैं इनकी कुछ रचना है और नोट कर लीजे बहुत पूछी जाती है जैसे की सूर्द सावली, साइत्ते लहरी ये सब ब्रजभाशा में लिखी हुई है बहुती इंपोर्टेंट भी है नेक्स्ट है महा काभवे में वर्णन होता है मानव जीवन के ब्रहत और व्यापक चित्र का मानव जीवन के सूक्ष्म पक्षण का चित्रण मानव जीवन के एकांग की पक्षण का चित्रण या फिर मानव जीवन के ब्रहत पक्षण का चित्रण बताईए देखिए यहाँ पर जो राइट आंसर होगा वो होगा option A मानव जीवन के ब्रहत और व्यापक चित्रण का यहाँ पर वर्णन किया जाता है महाकाववे के अंदर तो option A right answer है next है काली मिर्च में कौन से समास है कर्मधार रहे, तत्पुरुस, द्विंध या फिर बहुब्री दिखिए यहाँ पर जो right answer होगा वो होगा option A कर्मधार रहे अगर इसका समास विक्रे करेंगे तो वो हो जाएगा हमारा काली है जो मिर्च तो यहाँ पर जो समास है वो है हमारा कर्मधार समास option A right है next है उर्वर्शी किसकी कावे क्रती है अग्य की, सुमित्रा नंदन पंत की, रामधारी सिंग दिनकर की या फिर कुवन नारायन की देखिए उर्वर्शी बात करें तो यह रामधारी सिंग दिनकर की है जो की 1961 में प्रकाशित हुई थी उर्वर्शी और प्रूरुरवा के प्राचीन आख्यान को एक नए अर्थ में जोड़ना चाहा है उर्वर्शी वीररस का प्रधान रचना है तो यह भी पूछा जा सकता है इस बार के उर्वर्शी में कौन सा रस है तो उसमें फीररस की प्रधानता है ठीक है तो आप्शन सी यहाँ पर राइट है नेक्स्ट है सन्यासी का प्रयावाची क्या होगा ढोंगी, बावा, प्रधा या फिर डंडी देखिए सन्यासी की प्रयावाची शब्द की बात की गई है प्रयावाची शब्द की तो वेरागी, विरत, परिवराजक यह सब जिसके है नेक्स्ट है अडबोग, रत्सका, इस्थाइभाव क्या है जुगुपसा, विसमे, भै या फिर उत्सा देखिए अडबोग, रत्सका, इस्थाइभाव है, विसमे हो गया अब इस्थाइभाव की तोटल आप संख्या नोट कर लीजे, यह भी पूछी जा सकती है तोटल नौ भाव होते हैं हमारे जैसे कि रती हो गया, हिरास हो गया, शोक हो गया क्रोध हो गया, उत्सा, भै, जुगपसा, विसमे, निर्वेद, जिसमे अद्बोदरस का इस्थाइभाव मैंने आपको बताई दिया है, विसमे है नेक्स्ट है, निमलिखित मैंसे कौन सा कवी भक्तिकाल का नहीं है इश्वर्दास, नाभादास, मतीराम, या फिर रहीम, बताईए देखिए, सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, भक्तिकाल का नहीं है मतीराम, जबकि इश्वर्दास, नाभादास, रहीम, ये सभी हमारे भक्तिकाल के हैं और जो यहां पर हम बात करें मती राम की तो यह भी नोट कर लीजे यह हमारे रितिकालीन कभी है ठीक है नेक्स्ट है निम्रिकित में से अशुद वाक के हमें चैन करना है मैं आज भी द्यार ले नहीं चाहूंगा बच्चों को काटकर फल खिला दो वहाँ सुंदर द्रश्य ह वह अत्यांद बुद्धिमान और वल्शाली है देखें यहां पर बात करें अशुद की तो ऑप्शन भी हो जाएगा बच्चों को काटकर फल खिला दो अब यहां पर देखें मीनिंग गलत निकरा है पहले बच्चों को काटना है या फल को काटना है यह भी यहां पर समझ बच्चों को काट कर फिर उन्हें फल खिलाने है यह तो गलत हो गया ना मीनिंग यहां पर आना चाहिए बच्चों को फल काट कर खिला दो तो यहां पर काटना क्या हो जाएगा फल और यहां से मीनिंग निकल लाए बच्चों को काट दो ठीक है तो यह गलत है अशुद है तो option भी यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा next है कारवा किस विधा की रचना है नाटक, कहाने, उपन्यास या फिर एक आंग की देखिए यहाँ पर बात करें कारवा की तो यह भुवनेश्वर की एक आंग की विधा की रचना है और यह हमारी स्टार्ट हुई थी या फिर आप इन्हें बात करें प्रकाशित काव हुई थी तो यह हुई थी 1935 में तो यह एक आंग की रचना है तो option D आपे हमारा right answer हो जाएगा next है निमलेखित मेंसे सेंग तुवाक के बताना है उत्तर देने का यह धंग ठीक नहीं है उसे गर्व है कि वह है उचकुल में पैदा हुआ दवा लो और बुखार कम हो जाएगा यह बात सभी को स्विकार रहे है बताइए देखिए संयुक्त वाक के वो होते हैं जिसमें दो वाक्यों को जोड़ा जाता है आप देखिए दो वाक के कौन से हैं जिनको आपस में जोड़ा गया है और मीनिंग एक दूसरे से जोड़ा हुआ है देखिए राइट आंसर हो जाएगा दवा लो और बुखार कम हो जाएगा एक दूसरे से जोड़े हुआ है और यहाँ पर और जो है यह शब्द दो वाक्यों को जोड़ रहा है दवा लो अलग है और बुखार कम हो जाएगा अलग वाक्यों है और लगा दिया तो दोनों आपस में जोड़ गए नेक्स्ट है कंजूसी से धन वे करने वाला मसरण, मितवई, अलवई, कृपण देखिए कंजूसी से धन वे करता है उसको बोलते है मितवई तो option B यहाँ पर हमारा right answer हो जाएगा नेक्स्ट है विशेश्णों की विशेश्टा बताने वाले शब्द कहलाते हैं विशेश्य, क्रिया विशेश्ण, प्रविशेश्ण या फिस सार्वनामिक विशेश्ण बताए क्या होगा देखिए right answer हो जाएगा option B C प्रविशेश्ण, ये विशेश्णों की विशेश्टा बता रहे हैं जबकि other words पर जाएगा जैसे कि क्रिया विशेश्ण, ये क्रिया की विशेश्टा बताते हैं ये सार्वनाम की विशेश्टा बताते हैं विशेश्चे की बात करें तो देखिए जब की विशेशन जिसकी विशेशन जिसकी विशेशन बताए उसे विशेशन कहते हैं जैसे कि रोहित बहुत तेज दोरता है रोहित की यहाँ पर विशेशन बताई जा रही है ठीके तो यह विशेशन है तो यहाँ पर option C विशेशनों की विशेशन बताने वाल आपके पास दो महीने help आप अच्छे से त्यारी कर सकते हैं हमने बहुत सारे practice set करा दिया अगर आप यह सारे practice set भी अच्छे से कर लेते हैं तो आप easily clear कर सकते हैं कोई भी query हो टेलिग्राम ग्रूप पर आप पर्सनली मुझे मैसेस करके पूछ सकते हैं और अपनी फ्रेंड्स से वीडियो को ये शेयर कीजिए जिसे कि उनको भी हेल्प मिले और वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे और किसी भी तरह की कोई भी कोईरी हो तो प्लीज जरूर बताएगा तो नेक्स्ट वीडियो में फे मिलते हैं आपसे और वेच्छी वीडियो के साथ तब तक प्लिए टेक क्यार बाई बाई